Go live. आया रे आया दूध वाला आया रे आया रे आया रे आया रे आया दूध वाला आया रे आया रे। जी हाँ, नमस्कार, स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel Nitin Sharma maths और मैं हूं आपका दोस्त नितिन। स्वागत करता हूं आप सभी का। लाइव आ जाइए फटाफट से और आज के लाइव सेशन में जबरदस्त शुरुआत करते हैं और एक बढ़िया सी कहानी सुनाते हैं आपको। और कहानी सुनाते सुनाते आपको बहुत बहुत ही बढ़िया और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आज सिखा कर जाऊंगा। आज की लाइव क्लास आपको लाइफ टाइम याद रहेगी। आज आप यहां से ऐसा कुछ सीख कर जाएंगे जो शायद आपने पहले कभी इस अंदाज में इस तरीके से नहीं देखा होगा। मेरा वादा रहा आपसे, आज आप जो भी समय यहां पर मेरे साथ बिताएंगे, जो भी समय आप मेरे को इस लाइव सेशन में देंगे, वो समय आपका लाइफ टाइम यूजफुल रहेगा। यहां से आज इस कहानी के माध्यम से जो कुछ आज सीखेंगे आप, वो कॉन्सेप्ट आपको लाइफ टाइम याद रहेगा और कभी इस प्रकार के कॉन्सेप्ट में आप कभी गलती नहीं करेंगे। Good evening Shilpi ji, good evening Rohit ji आ चुके हैं, गुड इवनिंग रोहित जी। आप सभी को मेरा राम राम नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का। तो जो भी एक बार लाइव आ चुके हैं फटाफट से लाइक करते चलें, कमेंट करते चलें और आज इस कहानी के द्वारा बहुत कुछ यहां से सीखते हुए आगे बढ़े। ये कहानी आपको बहुत कुछ सिखाएगी यहां पर। तो जो भी लाइव आ चुके हैं मेरे साथ, थोड़ा समय निकालकर मेरे साथ जरूर बने रहे। आज आपको यहां से मैं बहुत कुछ ग्रेजुएशन के कॉन्सेप्ट सिखाने वाला हूं जो आपको बहुत बहुत हेल्पफुल रहेंगे। जी हाँ, नितिन सर जिंदाबाद, प्रशांत जी जिंदाबाद, हिंदुस्तान। चलिए, तो आज हम लोग क्या करने वाले हैं, तो फटाफट से एक बार लाइक शेयर कर दीजिए भैया, है ना। ये क्लास लाइक कर दीजिए और फटाफट से शेयर भी कर दीजिए ताकि आपके बाकी जो दोस्त लोग जिनके पास नोटिफिकेशन देर से पहुंचता है वो भी आ जाएं और इस लाइव सेशन में जुड़े और यहां से कुछ नया सीखें। तो आज मैं अपनी लाइव सेशन में, आज की इस क्लास में आपको रियल एनालिसिस के बारे में सिखाने वाला हूं। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है रियल एनालिसिस का, convergent, divergent and oscillatory sequence. जी हां, तकरीबन यहां से एक से दो क्वेश्चन एग्जाम में जरूर बनते हैं और मैं हर बार की तरह वही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपके लिए लेकर आता हूं जहां से क्वेश्चन बनते हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। कहानी के माध्यम से सीखेंगे कि convergent sequence क्या होता है, divergent sequence क्या होता है, oscillatory sequence क्या होता है। ये कोई कहानी ऐसी वैसी कहानी नहीं है, ये मेरे दूध वाले की कहानी है। जी हाँ, मेरे दूध वाले की कहानी है और मैंने अपने लाइफ में बहुत कुछ जो कुछ सीखा है मैंने उसको अपने लाइफ से रिलेट किया है। और ये ऐसा इसलिए हुआ कि ऐसा इसलिए करता हूं कि वो चीजें मुझे फिर याद रह जाती है लंबे समय तक, क्योंकि जो कॉन्सेप्ट मैंने अपने लाइफ से कनेक्ट किया है और वो चीजें मैं आप तक पहुंचा रहा हूं, तो कहीं ना कहीं आप अपने आप को उस लाइफ से रिलेट करेंगे, उस चीज को समझेंगे, कहानी के माध्यम से समझेंगे, तो चीजें लंबे समय तक आपको याद रहेगी। तो ये कहानी क्या है, दूध वाले की कहानी क्या है, इस कॉन्सेप्ट को धीरे धीरे आगे बढ़ते बढ़ते मैं इस कॉन्सेप्ट को भी समझाता रहूंगा और इस कहानी के माध्यम से, इस दूध वाले की कहानी के माध्यम से आप तक ये कॉन्सेप्ट पहुंचाऊंगा। चलिए शुरुआत करते हैं इस कॉन्सेप्ट की और ये कहानी क्या धीरे धीरे आपके सामने आ जाएगी, ठीक है ना। गुड इवनिंग सभी को, नमस्कार। तो शेयर कर दीजिए फटाफट से, जो नए आए हैं लाइक कर दीजिए भैया, लाइक कम है से वे देखने वाले ज्यादा हैं, तो फटाफट लाइक कीजिए और आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो लाइक शेयर करने के बाद जो नए हैं चैनल पे सब्सक्राइब कर लेना, और जिन्होंने अब तक ऐप डाउनलोड नहीं किया हमारा ऐप भी जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। Nitin Sharma Maths, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो convergent sequence के बारे में जानते हैं। चीजें थ्योरेटिकल रहने वाली है और यकीन मानिए इस कॉन्सेप्ट का एक एक छोटे से छोटा पॉइंट आज एक्सप्लेन करूंगा, हर एक पॉइंट के बारे में बताऊंगा कि एप्सिलॉन क्या होता है, n greater than equal to m क्या होता है, सीक्वेंस किस प्रकार से कन्वर्ज होता है किसी पॉइंट को, हर एक छोटे से छोटा बारीक से बारीक पॉइंट आप तक पहुंचाऊंगा। उम्मीद करता हूं आपको ये कॉन्सेप्ट जरूर पसंद आएगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि convergent sequence होता क्या है, फिर इस चीज को एक बार पढ़ लेते हैं एक्चुअल डेफिनेशन क्या कहती है, फिर इसको कहानी के माध्यम से समझते हैं। कहता है एक सीक्वेंस ए एन है वो कहलाता है convergent to a real number L. मतलब कि कोई सीक्वेंस ए एन है किसी नंबर को कन्वर्ज करता है, वो नंबर एल है भैया, convergent to a real number L if for given epsilon greater than zero there exist a positive integer m। ऐसा पॉजिटिव इंटीजर m वहां पर निकल कर आएगा, निकल कर आएगा डिपेंडिंग ऑन एप्सिलॉन, जो कि एप्सिलॉन पर डिपेंड करेगा, such that modulus a n minus l less than epsilon for all n greater than equal to m। N greater than equal to m सभी वैल्यूज के लिए mod of a n minus l less than epsilon। अब कुछ लोग तो बोर हो रहे होंगे यार, समझ में नहीं आ रहा क्या है ये, है ना, ये एप्सिलॉन क्या चीज है, नहीं आया समझ में, ये n greater than equal to m क्यों कहा जा रहा है, ये बात समझ में नहीं आ रही। हाँ दिख रहा है वो कुछ समझ में आ रहा है कि हाँ सर ये दिख रहा है, ये सीक्वेंस दिख रहा है, एप्सिलॉन दिख रहा है, ये mod a minus l minus less than epsilon दिख रहा है, ये बातें किताबों में भी होती है, होती है। थोड़ा ग्रेजुएशन कॉन्सेप्ट को पढ़ना बोरिंग होता है, जब तक आप इस चीज को इंटरेस्ट नहीं लेते हैं ना, ये चीजें समझ में नहीं आती है। अब इस चीज को मैं रिवील करने वाला हूं, समझाने वाला हूं कि भैया ये खेल क्या है, ये जो खेल चल रहा है यहाँ पर modulus a n minus l less than epsilon और n greater than equal to m, ये है क्या चीज, क्या मतलब इसकी जरूरत क्या है यार कन्वर्जेंट कहने के लिए। मतलब सीधा सा मतलब है कि अगर आप सीक्वेंस को कन्वर्जेंट कह रहे हैं तो इस चीज की जरूरत क्या पड़ रही है, मतलब इसको रट्टा मारूं क्या, इसको रट्टा मार के याद रखे क्या? और यकीन मानिए ग्रेजुएशन के कॉन्सेप्ट में ना मोस्टली 90 से 90 परसेंट, 90 से 95% लोग रट्टा मारते हैं, इसमें कोई शर्म वाली बात नहीं है। जी हाँ, कल एग्जाम होता है, रात को रट्टा मार के जाते हैं थ्योरम्स, और एग्जाम में जाकर पेपर में लिखाते हैं, 60% 70% मार्क्स आते हैं। बिल्कुल जायज बात है, इस चीज को मैंने बहुत गहराई से अनुभव किया है। ग्रेजुएशन में चीजें रट्टा मारकर ही मैं बता रहा हूं कि समझ तो बहुत परसेंट, कुछ परसेंट लोग होते हैं जो समझ के कॉन्सेप्ट को करते हैं, मैक्सिमम रट्टा मार के ही करते हैं, मैं बता रहा हूं। और आज मैं ये कॉन्सेप्ट समझा दूंगा आपको इस तरीके से कि कभी आपको लाइफ में दोबारा इस कॉन्सेप्ट को रट्टा नहीं मारना पड़ेगा। ये कहानी आप सुनेंगे और ये कॉन्सेप्ट दिमाग में तुरंत आपके सामने निकल कर आएगा। चलिए मैं समझाता हूं ये कहानी क्या है, इसकी कहानी क्या है आज मैं आपको समझा देने वाला हूं। Convergent Sequence की क्या कहानी है मित्रों, Convergent Sequence क्या होता है, क्या इसकी कहानी है, आज जान लेते हैं। Convergent Sequence की कहानी नितिन शर्मा की जुबानी। जी हां, बहुत मजेदार कहानी है, इस कहानी को सुनेंगे और समझेंगे तो मैं बता रहा हूं ये कॉन्सेप्ट आप लाइफ में कभी नहीं भूलेंगे, आपको कभी लाइफ में रट्टा नहीं मारना पड़ेगा। Convergent Sequence क्या होता है, देखिए मैं आपको पहले इस छोटी सी हर एक छोटी छोटी बातों को एक्सप्लेन करता हूं। पहले समझाते हैं कि सीक्वेंस कन्वर्ज करता है किसी चीज को, किसी पॉइंट को, तो उसका मतलब क्या निकलता है। किसी भी चीज को अगर लंबे समय तक याद रखना है तो भैया उसको विजुलाइज करना, उसको महसूस करना बहुत जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपको किसी व्यक्ति का नाम बता दूं, उसका ये बता दूं ये काम करता है, ये उसका नाम है, यहां रहता है, तो आपके पास कुछ इंफॉर्मेशन आती है और वो इंफॉर्मेशन आपके, आपके दिमाग में कुछ समय के लिए रहती है। लेकिन अगर मैं आपको उस व्यक्ति से मिला दूं, उस व्यक्ति से आपसे आपकी बात करवा दूं, फेस टू फेस आप उस व्यक्ति से बात कर ले, उसका नाम जान ले, वो काम क्या करता है उसको काम करते हुए देख ले, तो आप उस व्यक्ति को लंबे समय तक याद रखते हैं। यह है फैक्ट विजुलाइज करने का, चीजों को महसूस करके उसकी कहानी के माध्यम से उस कॉन्सेप्ट को समझना, यह है समझने का बेस्ट तरीका। और आज इस कहानी के माध्यम से मैं आपको सिखाता हूं, आज मैं आपको Convergent Sequence की शक्ल दिखाता हूं कि एक्चुअल में Convergent Sequence दिखता कैसा है भैया, क्या इसकी शक्ल है, क्या इसका ग्राफिकल डिजाइन है, क्या इसकी फोटो है, आज जान लेते हैं। चलिए मैं कहता हूं मेरे पास एक सीक्वेंस है ए एन, ओके, ये एक सीक्वेंस है, सीक्वेंस को इस तरीके से दिखाया जाता है। यहां पर ये होती है एनथ टर्म, इसको कहते हैं एनथ टर्म, ठीक है। अब जिस प्रकार सीक्वेंस नेचुरल नंबर्स पर डिफाइंड होता है, हमारा जो सीक्वेंस होता है वो भैया नेचुरल सीक्वेंस एक फंक्शन के द्वारा डिफाइंड होता है। यहां से जो टर्म्स आती है वो नेचुरल नंबर से आती है, 1 2 3 4 इस प्रकार से, है ना। सीक्वेंस क्या होता है, इसके पीछे भी एक कहानी है, वो मैंने डिटेल में पिछली क्लास में आपको बता दिया है, ठीक है। अभी फिलहाल कन्वर्जेंट की कहानी की बात कर रहे हैं।
तो इसमें बहुत सारी टर्म्स होती है। जी हाँ हाँ बहुत सारी टर्म्स होती है। इसके अंदर टर्म्स होती है एन नेचुरल नंबर एन की वैल्यू वन लेंगे तो यहाँ से हमें मिलेगा भैया ए वन, हाँ जी, फिर हमें मिलेगा ए टू। धीरे धीरे देखिए इसकी शकल बनने वाली है, बने रहिए मेरे साथ। फिर आगे आएगा ए थ्री, यस, फिर ए फोर, ऐसे करते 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 फिर नेक्स्ट आएगा ए एन, फिर नेक्स्ट आएगा A N plus one, yes, फिर नेक्स्ट आएगा A N plus two and so on. मैं कह रहा हूं बहुत सारी इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स होती है सीक्वेंस में, इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स होती है। सीक्वेंस एक अरेंजमेंट ऑफ नंबर्स होता है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स का अरेंजमेंट होता है। चलिए आप जानते हैं, ये तो हो गया सीक्वेंस। सीक्वेंस में क्या सामान होता है भैया, मतलब सीक्वेंस के पास क्या चीज होती है? सीक्वेंस के पास टर्म्स होती है। कितनी होती है भैया? इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स होती है। ओके, अब देखिए कहानी क्या है, कन्वर्जेंट की कहानी क्या है। अगर मैं कहता हूं कि सीक्वेंस ए एन कन्वर्ज करता है, कन्वर्जेस, कन्वर्जेस टू एल, एक पॉइंट है, एक नंबर एल को कन्वर्ज करता है। Convergent Sequence से पहले इस बात को समझते हैं भैया, कन्वर्जेंट का मतलब क्या होता है। कन्वर्जेंट का मतलब होता है किसी एक पॉइंट, किसी एक बिंदु की तरफ केंद्रित हो जाना, किसी एक दिशा की तरफ बढ़ते हुए जाना। डाइवर्जेंट ठीक इसका उल्टा होता है, इसके बाद वो कॉन्सेप्ट आएगा, उसको भी मैं समझाऊंगा अच्छे तरीके से। दोनों आपस में कनेक्टेड है। अगर कन्वर्जेंट समझ में आया, डाइवर्जेंट इससे भी जल्दी और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। कन्वर्जेंट का मतलब होता है किसी एक बिंदु की तरफ आकर्षित होना, केंद्रित होना। अब Convergent Sequence मतलब ये सीक्वेंस भैया एल को कन्वर्ज हो रहा है, तो मतलब क्या है? सीक्वेंस कन्वर्ज हो रहा है तो सीक्वेंस में क्या होता है? टर्म्स होती है। कितनी? इनफाइनाइट। तो सीधा सा अर्थ यह है कि इस सीक्वेंस की बहुत सारी टर्म किसी एक पॉइंट की तरफ केंद्रित हो जाएंगी। मान लेते हैं वो पॉइंट मैं यहां एल ले लेता हूं, ये मेरा पॉइंट एल है भैया। अब यहां पर पड़ोसी, अब यहां पर पड़ोसी आने वाले हैं। जैसे ही एल आया, एल कोई भी पॉइंट हो सकता है, one two three four zero minus one two three, कुछ भी हो सकता है, कोई भी एक नंबर हो सकता है, कोई भी एक रियल नंबर हो सकता है। मैं कहता हूं ये एल है, तो एल के पास कुछ पड़ोसी हैं, एल के थोड़ी सी डिस्टेंस पर राइट और लेफ्ट कुछ ना कुछ डिस्टेंस पर नंबर होते हैं, उस डिस्टेंस पर इसका एक नेबरहुड बन जाता है। एक, एक, एक टर्म होती है ग्रेजुएशन के अंदर नेबरहुड, बहुत इस्तेमाल होती है, और इस नेबरहुड का नाम सुनते ही लोग घबरा जाते हैं। बिल्कुल नहीं डरना है भैया, नेबरहुड जस्ट हमारे पड़ोसी की तरह होता है। जैसे जिस प्रकार हम अपने मकान में रहते हैं, हमारे घर से कुछ दूरी पर आजू बाजू हमारे पड़ोसी रहते हैं ना, ये वही कहानी है। अब ये एल कोई नंबर है तो एल से कुछ दूरी पर हम मान लेते हैं एक अपसाइलन, एक अपसाइलन डिस्टेंस है। अब ये अपसाइलन क्या चीज है? अपसाइलन क्या होता है? एक नंबर होता है ग्रेटर देन जीरो, मतलब एक छोटा सा नंबर होता है, पॉजिटिव नंबर होता है, हमेशा पॉजिटिव होता है, जीरो के बिल्कुल बाजू में बैठा होता है, जीरो के बिल्कुल पास, जीरो नहीं होता है, जीरो के बिल्कुल पास होता है। इन्फिनिटी और अपसाइलन ये दो नंबर ऐसे हैं जो ग्रेजुएशन के कॉन्सेप्ट में कहीं भी किसी भी किताब को उठा के देख लीजिए, किसी भी चैप्टर को, किसी भी कॉन्सेप्ट को पढ़ ली, देख लीजिए, इन्फिनिटी आपको जरूर कहीं ना कहीं किसी बुक में किसी ना किसी चैप्टर में जरूर मिलेगा। अपसाइलन बहुत इस्तेमाल होता है ग्रेजुएशन के कॉन्सेप्ट में, तो इनसे डरने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल नहीं डरना। अपसाइलन क्या होता है? एक छोटा सा पॉजिटिव नंबर होता है, जीरो के बिल्कुल पास में बैठा होता है। अपसाइलन की कोई शकल नहीं होती, जिस प्रकार इन्फिनिटी की कोई शकल नहीं होती। इन्फिनिटी क्या है किसी को नहीं पता, एक बहुत बड़ा नंबर है, लेकिन एक्चुअल में क्या है नहीं पता, है बहुत बड़ा। इसी प्रकार अपसाइलन बहुत छोटा सा पॉजिटिव नंबर है, लेकिन है क्या नहीं पता। अपसाइलन zero one, zero point one भी हो सकता है, जीरो पॉइंट टू भी, जीरो पॉइंट फाइव भी, जीरो पॉइंट सिक्स भी, कुछ भी हो सकता है। कहने का मतलब जीरो और जीरो पॉइंट वन के बीच में इनफाइनाइट रियल नंबर्स है, उनमें से कोई भी हो सकता है अपसाइलन। कहानी क्लियर है? अब मैं यहां पर छोटा सा डिस्टेंस ले रहा हूं। ये डिस्टेंस क्यों ले रहा हूं भैया? मैं पड़ोसी बनाना चाह रहा हूं। मैं यहां खड़ा हूं, मेरे बगल में एक मित्र बैठा है, मेरे बगल में इधर एक मित्र बैठा है, तो कुछ डिस्टेंस पर बैठा है, तो ये मेरे पड़ोसी हो गए। उसी प्रकार मैं एल के पड़ोसी बनाने के लिए इसके राइट और इसके लेफ्ट में कुछ डिस्टेंस लेता हूं, तो यहां से ये एल माइनस अपसाइलन और ये एल प्लस अपसाइलन, ये भैया इन पड़ोसी ने एल के नेबरहुड को जन्म दे दिया। यहां पर हम एल के नेबरहुड आ गए। अब कहानी में ट्विस्ट आता है यहां पर कि अगर ये सीक्वेंस इस नंबर को कन्वर्ज है तो इसका सीधा सा अर्थ है कि इस सीक्वेंस में बहुत सारी टर्म ऐसी है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म ऐसी है जो एल को कन्वर्ज करती है, एल के नेबरहुड में जाती है। ये है इसकी पिक्चर। अब देखिए कैसे शकल बनती है। बहुत सारी टर्म ऐसी मिलेगी, बहुत सारी इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स ऐसी होंगी, ऐसी होंगी, ऐसी होंगी रे, जो इस एल के नेबरहुड में चली जाएंगी। बहुत सारे इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स। अब देखिए ये शकल है, इस शकल को धीरे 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 मैं मैथमेटिकल डेफिनेशन तक पहुंचा दूंगा, बिल्कुल पहुंचा दूंगा। ये पिक्चर शकल सामने आ चुकी है, इस शकल को मैं मैथमेटिकली कैसे डिफाइन करता हूं इस बात को समझिए, यही कहानी का बड़ा मजेदार पॉइंट। तो एक बात तो क्लियर हो रही है कि अगर कोई सीक्वेंस कन्वर्ज करता है किसी नंबर एल को, तो इसका अर्थ यह है कि सीक्वेंस नहीं करता, उसके अंदर जो टर्म होती है, टर्म्स कितनी भैया, इनफाइनाइट नंबर टर्म्स जो होती है वो किसी पॉइंट के पड़ोसी, उसके नेबरहुड की तरफ चली जाती है। यह है शकल किसकी, convergent sequence की, किसके लिए, पॉइंट एल के लिए। मतलब सीक्वेंस ए एन कन्वर्ज करता है पॉइंट एल को।
तो ये इसकी शकल बनती है। अब देखिए ग्राफिकल तरीके से चीजें एक बार सामने आ जाती है ना, तो फिर उसको याद रखना आसान हो जाता है। अच्छा ये कहानी है, एक सीक्वेंस एल को कन्वर्ज करता है तो मतलब उसके अंदर बहुत सारी टर्म्स है ना, किसी एक पॉइंट के पास चली जाती है। हाँ ये कहानी है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स। हाँ कुछ एक टर्म्स यहां बाहर रह सकती है, कोई दिक्कत नहीं। जैसे मान लीजिए ए वन यहां बाहर आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। हो सकता है इनमें से कोई एक टर्म्स इधर बाहर आ जाए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन infinite number of term, infinite number of terms इसके पड़ोस में आनी चाहिए भैया, है ना, इसके पड़ोस में एल के नेबरहुड में आनी चाहिए। तो इसका मतलब ये सीक्वेंस कन्वर्ज करेगा, किसको कन्वर्ज करेगा, एल को कन्वर्ज करेगा। अब देखिए यहां से एक पिक्चर तो क्लियर हो रही है कि भाई सीक्वेंस एल को कन्वर्ज करता है तो एक पॉइंट के नेबरहुड की तरफ चला जाता है। अब यहां पर मैं अपसाइलन, अपसाइलन की बात लेकर आता हूं और एन ग्रेटर इक्वल टू की कॉन्सेप्ट लाता हूं। ये किस प्रकार से अपसाइलन और n greater equal to m इस डेफिनेशन को बनाते हैं, देखिए समझते हैं इस बात को। यहां से एक बात आपने नोटिस की होगी कि हमारा जो सीक्वेंस ए एन है वो ए एन कन्वर्ज कर रहा है भैया, कहां, एल की तरफ जा रहा है, एल की तरफ जा रहा है, मतलब बहुत सारी टर्म्स एल की तरफ जा रही है। अब यहां से एक बात नोटिस कीजिए, आपने एक बात थोड़ा निकाल के लाइए, इस पॉइंट को, मतलब इस शकल को मैं मैथमेटिकली कैसे बना देने वाला हूं। देखिए, for each epsilon greater than zero there exist, there exist a positive integer, बिल्कुल बने रहिए मेरे साथ, ये सारी बात मैं जो लिख रहा हूं उसको समझाने वाला हूं अभी। There exist a positive integer m such that, such that modulus a n minus l less than epsilon for all n greater than equal to m। बस यस, यही छोटी सी एक डेफिनेशन है, यही छोटी सी एक लाइन है जो बहुत परेशान करती है, रट्टा मारनी पड़ती है। अभी इस मैथमेटिकल डेफिनेशन को इससे कनेक्ट करा दूं, मतलब इसकी शक्ल को मैं यहां पहुंचा दूं तो भैया पिक्चर क्लियर हो जाएगी। देखिए कैसे पिक्चर क्लियर होती है, देखिए इसका मतलब समझो पहले क्या है, और ये, ये जो कॉन्सेप्ट है इस शक्ल से कैसे मिल रहा है, कैसे मैच करता है। मतलब मैं ये समझाना चाहता हूं कि ये शक्ल ये है, मतलब इसकी शक्ल ये है। मैं कैसे समझाता हूं, देखिए आपने एक बात पढ़ी होगी, आपने, मैंने चैप्टर नंबर सिक्स लीनियर इक्वलिटी पढ़ाया है, बिल्कुल पढ़ाया सर जी। लीनियर इक्वलिटी में आपने एक कॉन्सेप्ट बताया था और आपको पता भी होगा, अगर नहीं पढ़ाया तो ही पता होगा कि mod x less than a, mod x less than a, इसका मतलब क्या होता है। देखिए सीधा सा अर्थ है भैया, इसका अर्थ होता है minus a less than x less than a. Yes बिल्कुल यही तो कहानी है। अब देखिए ये कहानी ऐसे कैसे मैच करती है, इस बात को समझिए। इस पर ये वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई कीजिए, देखिए कहानी ही बदल जाएगी। अरे भैया पूरा खेल ही बदल जाएगा रे। ये देखिए ऐसे है। चलिए अप्लाई करते हैं। तो इस कॉन्सेप्ट, ये वाला कॉन्सेप्ट अगर लगाते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, minus epsilon less than a n minus L less than epsilon. Yes clear है। लेकिन हमें तो भैया ए एन पर ध्यान लगाना है, ये एल तो फालतू है तो एल को हटाओ, थ्रो आउट एल को ऐड कर दो, माइनस एल हट जाएगा। जब मैं यहां एल ऐड करता हूं तो एल माइनस एप्सिलॉन, यहां एल ऐड करूंगा तो माइनस कट जाएगा और यहां आ जाएगा एल प्लस एप्सिलॉन। तो यही तो बोला है मैंने। अरे भैया देखो, मतलब यहां से यहां आए, हाँ जी आ गए। अब ये बात यही तो है, समझो कैसे है। ये देखो अभी बताता हूं, ये देखिए इसका मतलब क्या है, ए एनथ टर्म है तो A one A two A three A four, यही तो कहानी है। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है A one A two A three A four A five, मतलब बहुत सारी टर्म कहां जा रही है, मतलब इधर जा रही है, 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 इधर इधर। और ये क्या है, अरे इसका मतलब क्या है भैया, ये है नेबरहुड किसका, अरे ये क्या है, एल माइनस एप्सिलॉन बोले तो एल का लेफ्ट पड़ोसी, एल प्लस एप्सिलॉन बोले तो एल का राइट पड़ोसी, लेफ्ट पड़ोसी राइट पड़ोसी, मतलब बहुत सारी टर्म लेफ्ट और राइट पड़ोसी के बीच में जा रही है, इधर जा रही है, इधर जा रही है, इधर जा रही है, तो मतलब इधर आ रही है, इधर आ रही है। यही तो मैंने बनाया है, यही तो शकल आपको दिखाई है। अरे भैया यही तो समझाया है कि सीक्वेंस कन्वर्जेंट होता है तो बहुत सारे इनफाइनाइट टर्म एल के नेबरहुड में जाती है, ये शकल बनती है। और ये डेफिनेशन भी इसी शकल की है। क्यों? इसको जब खोलते हैं, इसका एक एक पॉइंट जब अलग अलग करते हैं, ऊर्जा पुर्जा खोल देते हैं पूरा, तो ये शकल धीरे धीरे इसी की बनती है। बताइए समझ में आया कि नहीं आया कॉन्सेप्ट? यस और नो में बताइए। या क्या जो मैंने आपको ये पिक्चर दिखाई है यहां पर कि convergent sequence, अगर सीक्वेंस ए एन एल को कन्वर्ज करता है तो ये शकल बनती है। और ये डेफिनेशन जिससे आप डर रहे थे, इतने दिनों से डर बनाकर बैठे थे, ये डेफिनेशन को अगर खोल कर देखें तो यही तो शकल है भैया। क्या बोलते हो, यही है ना? अरे भैया यही तो बात मैं आप तक पहुंचा रहा हूं कि यही तो सीक्वेंस की शकल है। मतलब यहां से जो ए वन है वो कहां आ रहा है, L minus epsilon L plus epsilon के बीच में आ रहा है। ए टू कहां आ रहा है, L minus epsilon L plus epsilon के बीच में। ए थ्री कहां आ रहा है, L minus epsilon N plus epsilon के बीच में। मतलब A one A two A three A four, बहुत सारी टर्म L minus epsilon L plus epsilon के बीच में आ रही है। तो इसको खोल के देखो तो ये मतलब निकलता है इसका, क्या समझे? जी हाँ यही है। अच्छा, अब ये तो इसकी डेफिनेशन जो मतलब जो शकल होती है convergent sequence की, ये शकल होती है, और इस डेफिनेशन का मैंने मतलब ये बताया। अभी भी छोटे छोटे दो एक पॉइंट और हैं जो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। एक पॉइंट तो यहां पर ये ये एप्सिलॉन है और आपने एक वर्ड लिखा है फॉर ईच। ये फॉर ईच का मतलब क्या है? मतलब प्रत्येक एप्सिलॉन के लिए। हाँ, मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि एप्सिलॉन की कोई शकल नहीं होती भैया, एप्सिलॉन 0.1 भी हो सकता है, 0.2 भी, 3 भी। तो मतलब ये दो जो डेफिनेशन है ना, ये सभी एप्सिलॉन के लिए काम करती है। हाँ, और इस बात को मैं अभी प्रूव कर देने वाला हूं कि ये डेफिनेशन सभी एप्सिलॉन के लिए काम करती है, बिल्कुल काम करती है। और साथ के साथ मैं ये भी समझाऊंगा कि n greater than equal to m, n greater than equal to m क्या होता है और m किस प्रकार से डिपेंड करता है एप्सिलॉन पर, ये बात भी मैं समझाता हूं। दो बातें बताऊंगा कि n greater than equal to m क्या होता है और m किस प्रकार से डिपेंड करता है एप्सिलॉन पर। क्लियर है? चलिए समझ आता हूं। अभी तो मैंने एक हल्की देखिए ग्राफ, एक ग्राफ बनाया मैंने, धीरे धीरे और पिक्चर क्लियर होगी। अभी मैंने एक कॉन्सेप्ट समझा दिया आपको कि convergent sequence कन्वर्ज करता है तो क्या शकल होती है। आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि convergent sequence में जो n greater than equal to m है, ये क्या है भैया, क्या फंडा है इसका? ये n greater equal to m मैं रट्टा मारू क्या? नहीं, आज के बाद रट्टा नहीं मारना पड़ेगा आपको, समझा देता हूं। और जो दूध वाले की कहानी है वो यहीं से निकल कर आने वाली है। देखिए, मैं एक ग्राफ बनाता हूं, ग्राफिकली चीजों को समझते हैं। मेरे पास एक नेचुरल नंबर है, मान लेते हैं ये नेचुरल नंबर को दिखाती है लाइन, यहां पर one two three four five six इस प्रकार से चलेगा। क्लियर है पिक्चर? अच्छा जी, मैं यहां पर nth term a n को दिखाना चाहता हूं। जैसे मैं यहां वन लूंगा, टू थ्री फोर लूंगा, यहां पर मैं लूंगा a one a two a three a four a five a six a seven, इस प्रकार से चलेंगे। अभी मैं एग्जाम्पल भी दूंगा, उससे भी अच्छे से क्लियर होगा आपको। तो ग्राफिकल देखिए और अच्छे तरीके से समझते हैं कि ये n greater than equal to m का फंडा क्या है यार, ये क्या क्या कहना चाहता है, इस बात को समझाते हैं। अब देखिए इसमें एक छोटा सा पिक्चर क्लियर है, आपको करना पड़ेगा कि जब मैं n is equal to one लेता हूं तो मुझे a one मिलती है, n is equal to two लेता हूं तो मुझे a two मिलता है, हाँ, n is equal to three लेता हूं तो मुझे a three मिलता है, हाँ। तो इस प्रकार से थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन बहुत सारी टर्म्स मैं आगे बढ़ाता रहूंगा और मुझे a one a two a three a four a five ऐसे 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 बहुत सारी टर्म्स मिलती रहेंगी। अब यहां पर खेल क्या है, देखो खेल ये है भैया कि ये सीक्वेंस जो है आपके पास ए एन, इस सीक्वेंस में बहुत सारी टर्म ऐसी हैं जो किसी एक पॉइंट के नेबरहुड के अराउंड काम करने वाली। हम मान लेते हैं ये एल है भैया, और इस एल के पड़ोसी हैं, ये लेफ्ट पड़ोसी है एल माइनस एप्सिलॉन और ये भैया उसका राइट पड़ोसी है एल प्लस एप्सिलॉन।
ये एल का नेबरहुड बन गया। तो कहना का मतलब ये है कि जैसे जैसे वन टू थ्री फोर फाइव आगे बढ़ता जाएगा, नेचुरल नंबर बढ़ता जाएगा, तो एक ऐसा पॉजिटिव इंटीजर यहां पर आ जाएगा, एक ऐसा पॉजिटिव, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए चार आ गया, n is equal to four आ गया, n is equal to four, ये चार भी हो सकता है, पांच भी हो सकता है, छह, आठ, दस, हंड्रेड भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए चार आ गया, तो एक ऐसा नेचुरल नंबर आएगा जहां पर, अब n की वैल्यू मैं चार ले रहा हूं, m की वैल्यू चार ले रहा हूं, मैंने m क्या ले लिया यहां पर, चार ले लिया, तो n greater than equal to four, तो एक ऐसा पॉजिटिव इंटीजर आएगा कि उस पॉजिटिव इंटीजर पर बनने वाली टर्म, जैसे फोर आया तो ए फोर, फोर से बड़ा a five, a six, a seven, तो एक ऐसा पॉजिटिव इंटीजर आएगा कि उससे जितने भी बड़े वैल्यूज पर टर्म्स आएंगी वो सारी की सारी टर्म्स किसी एक पॉइंट की तरफ कन्वर्ज करती चली जाएगी, किसी एक पॉइंट की तरफ कन्वर्ज करती चली जाएगी, किसी एक पॉइंट की तरफ कन्वर्ज करती जाएगी। अब देखिए ये ए वन ए टू बहुत कुछ सिखा रहे हैं, ये ए वन ए टू इधर नहीं जा रहे हैं लेकिन सिखा बहुत कुछ रहे हैं। ये ये सिखा रहे हैं कि अगर कोई सीक्वेंस कन्वर्जेंट होता है किसी पॉइंट की तरफ तो हो सकता है कुछ एक टर्म्स या फाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स दो चार आठ दस कुछ टर्म ऐसी हो सकती है जो किसी एक पॉइंट की तरफ कन्वर्ज ना करें। जैसे मान लीजिए ए वन भैया अपना रास्ता भटक जाती है, ए टू अपना रास्ता भटक जाती है, या इनमें से कुछ एक टर्म रास्ता भटक जाती है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अरे भैया कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इस एल के नेबरहुड में मैक्सिमम से मैक्सिमम टर्म्स, या बोले तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स ऐसी है जो एल के नेबरहुड की तरफ चली जाएंगी। कब? जब कोई एक ऐसा पॉजिटिव इंटीजर मिलेगा कि उससे और उससे बड़ी वैल्यूज पर मैक्सिमम टर्म्स कहां जाएगी, एल के नेबरहुड में चले जाएगी। तो ये है कॉन्सेप्ट कि ए एन कन्वर्ज करता है। ये है कहानी, ये n is equal to four, n is equal to m की कहानी। मतलब m की वैल्यू कुछ भी हो सकती है। जैसे हम किसी घर की, जैसे हम मान लेते हैं हम अपने घर से बाहर निकलते हैं किसी एक पर्टिकुलर स्थान पर घूमने जाने के लिए। जैसे मान लीजिए हम अपने, आप लोग गर्मियों के दिन चल रहे हैं, छुट्टियों के, हम घूमने के लिए निकलते हैं घर से बाहर, और घर से बाहर किसी पार्क में घूमने के लिए निकलते हैं, और हम देखते हैं कि घर से जब बाहर निकले थे तो आस पड़ोस के कुल मिलाकर सौ, पचास या सौ आदमी ऐसे थे जो घर से बाहर निकले थे घूमने के लिए। लेकिन घूमते घूमते पार्क में हम पहुंच गए और एक, एक ऐसा स्थान आता है जहां पर मैक्सिमम लोग एक पर्टिकुलर एरिया की तरफ चले गए और दो चार लोग भटक गए। तो हम यही कहेंगे ना कि भाई सारे मैक्सिमम लोग वहां चले गए थे। तो यही कहानी है कि किसी सीक्वेंस की maximum infinite number of terms किसी एक पॉइंट की तरफ कन्वर्ज हो रही है, एक दो रह रही है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसी बात को इसी कॉन्सेप्ट को मैं अपने दूध वाले की कहानी से रिलेट कराता हूं। अब वो समय आ गया है जो मैंने थंबनेल लगाया था इस वीडियो के ऊपर कि मेरे दूध वाले की कहानी क्या है। अब देखिए, मैं जब कॉन्सेप्ट पढ़ता हूं या जो कुछ भी चीज मैं मैथमेटिक्स से महसूस करता हूं उसको अपने आसपास महसूस करता हूं। और यकीन मानिए, ये कहानी जो मैं आपको बताने जा रहा हूं मैंने किसी से सुनी नहीं है या किसी किताब में नहीं पढ़ी है, ये मेरी खुद की कल्पना है। मैं चीजों को अपने लाइफ से रिलेट करता हूं। अब देखिए, मैं समझाता हूं कि ये दूध वाले की कहानी है ना, कितनी खूबसूरत कहानी है जो इस convergent sequence को रिलेट करती है। रिलेट करती है, कैसे रिलेट करती है? मैंने बोला है कुछ एक टर्म्स बाहर जा रही है, मैक्सिमम टर्म्स एल के नेबरहुड में आ रही है। इस कहानी को रिलेट कीजिए आप, देखिए कैसे रिलेट करते हैं। मान लीजिए दूध वाला है, आपके घर दूध देने आता है ना, सुबह शाम दूध देने आता है। आजकल तो दूध पैकेटों में मिलता है, पॉलिथीन में मिलता है, लेकिन एक समय था, अभी भी बहुत से एरियाज में, खासतौर से हम हमारे एरिया में क्या होता है, एक दूध वाला एक बड़ा सा कैन भरकर लाता है दूध का, और वो आसपास के एरिया में, मोहल्ले, गली मोहल्ले में दूध बांट बांट कर चला जाता है। फैक्ट है ये। इस कहानी से मैंने कैसे रिलेट किया? मान लीजिए एक दूध वाला है, एक दूध ले, एक दूध का कैन लेकर आता है, आपके घर के पास दूध देने आता है। मान लेते हैं एक दूध वाला है, ये दूध का कैन लेकर आता है, आपके घर के पास दूध देने आता है, है ना। अब कहानी को समझो। और एक और घर के बाहर घंटी बजती है और आप एक बर्तन, एक पतीला लेकर दूध लेने जाते हैं, है ना। घर के बाहर दूध वाला घंटी बजाता है, कहता है भाई दूध ले लो, और आप पतीला लेकर जाते हैं दूध लेने के लिए। अब देखिए कहानी बड़े मजेदार है, है ना। मैं कैसे इस चीज को रिलेट करता हूं। मान लेते हैं ये सीक्वेंस है, ये दूध का जो कैन है ये सीक्वेंस है, इसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ बूंदे हैं। जो दूध की बूंदे होती है, लिक्विड जो बूंदे हैं, वो मैं एक बूंद को एक टर्म मान के चल रहा हूं। देखिए कहानी को रिलेट कीजिए, एक बूंद को मैं एक टर्म लेके चल रहा हूं, तो इसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ बूंदे हैं दूध की, तो एक बूंद है, दो बूंद है, तीन बूंद, बहुत सारी टर्म्स हैं दूध की, है ना। ये मेरा पतीला है, ये मान लेता हूं ये मेरा एल है। देखिए बड़े मजेदार कहानी, कैसे रिलेट करता हूं। ये मेरा एल है, ये मेरा इसका, इस पतीले का जो इस वाला जो कॉर्नर है, लास्ट कोना है, इसको मैं एल माइनस एप्सिलॉन का नाम देता हूं, इसका लेफ्ट पड़ोसी, और ये मैं इसका दायां पड़ोसी नाम देता हूं, है ना। ये मेरा बर्तन हो गया, है ना, पतीला। अब दूध वाला भैया दूध लेकर आता है और जब दूध इसमें डालता है, देखिए बड़े कैसे कहानी को मैं रिलेट करता हूं। दूध इसमें डालता है, दूध इसमें डालता है, ये डाल रहा है, ये डाल रहा है, ये डाल रहा है, है ना, तो डाल रहा है। अब कहानी क्या है देखिए, जब दूध वाला इस बर्तन में दूध डाल देता है तो कभी कभार क्या होता है, या मैक्सिमम हो ही जाता है कि जब दूध डाल रहा होता है तो कुछ बूंदे छटक कर बर्तन से बाहर आ जाती है, कुछ एक बूंदे बाहर आ जाती है, तो हम उसे ये थोड़े नहीं कहते हैं कि दूध नहीं डाला तूने, दूध तो डाला है यार, एक दो बूंद बाहर चलेगी तो क्या फर्क पड़ता है। कुछ एक बूंदे बाहर आ जाती है, इधर आ गई मान लीजिए, कुछ एक बूंदे इधर आ गई, तो लेकिन मैक्सिमम दूध कहाँ जाएगा भैया? पतीले में जाएगा। मैक्सिमम दूध कहाँ जाएगा? अरे भैया पतीले में जाएगा, बिखरना अलग बात होती है, मैं बूंदों की बात कर रहा हूं। तो मैक्सिमम दूध कहाँ जाएगा भैया? पतीले में चला जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि इसके अंदर मैं सीक्वेंस को, मैं इसको सीक्वेंस मान के चल रहा हूं, इस कैन को, दूध के कैन को, तो इसका मतलब सीधी सी कहानी है यार, इसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स है। तो मैक्सिमम टर्म्स, इनफाइनाइट टर्म्स कहां आ रही है? यहां आ रही है। ए थ्री आ गया, ए फोर आ गया, ए फाइव आ गया, ए सिक्स आ गया। हो सकता है ए वन बाहर पड़ गई, कोई दिक्कत नहीं है, ए टू बाहर आ गई, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कुछ एक टर्म्स बाहर आ गई, कोई फर्क नहीं पड़ता बॉस। लेकिन ये इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स कहां आई है? इस बर्तन में आई है। बोले तो ये सीक्वेंस की बहुत सारी टर्म्स एल के नेबरहुड में आई है भैया। बोले तो बहुत सारा दूध इस बर्तन में आया है। अब इसको रिलेट करें तो बहुत सारे इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स इस एल के नेबरहुड में आई है। तो हम कह देंगे कि ये जो दूध का बर्तन है, ये दूध है ना, ये दूध जो हमारा है वो कन्वर्ज कर गया, कन्वर्ज कर गया किसको? अरे पतीले को भैया। कन्वर्ज टू पतीला या पतीले, हैं पतीला। अरे यार हिंदी लिखने में थोड़ी कमजोर हूं मैं, हिंदी लिखने में थोड़ा कमजोर हूं मैं। तो इसका मतलब क्या है? Sequence A N converges to L, converges to L. Yes, ये है कहानी, ये है मजेदार कहानी, ये है कहानी। अभी मैंने आपको समझाया कि सीक्वेंस कन्वर्ज करता है तो कैसा दिखता है। ये डेफिनेशन जो है इसको रट्टा नहीं मारना, इसको मैंने खोल के बताया कि ये किस प्रकार से इस, इस शकल को अपने अंदर ले लेती है, क्या इसकी शक्ल बनती है। अब मैं धीरे धीरे, अभी मैंने यहां पर ये कॉन्सेप्ट क्लियर किया कि n greater equal to m क्या होता है। अब मैं ये बताने वाला हूं कि ये जो अपसाइलन है, ये डेफिनेशन जो मैंने बोली है कि m डिपेंडिंग ऑन अपसाइलन, मैंने बोला है कि m डिपेंडिंग ऑन अपसाइलन, इसका राज खोलने वाला हूं। और इस राज को खोलने के लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल भी लूंगा, इस बहाने से कन्वर्जेंट का एग्जाम्पल भी क्लियर होगा और ये राज भी खुल जाएगा कि m किस प्रकार से अपसाइलन पर डिपेंड करता है। चलिए आइए इसका राज खोल देते हैं, अभी खोल देते हैं। वो दूध का बर्तन को अब थोड़ा आगे लेके चलते हैं। मैं कहता हूं मेरे पास एक सीक्वेंस है ए एन, इसको एन एथ टर्म कहते हैं, और मैं मान लेता हूं एन एथ टर्म मेरी इस प्रकार से डिफाइंड हो रही है वन अपॉन एन। मान के चलिए, मैं मान लेता हूं मेरे एक सीक्वेंस है ए एन और एन एथ टर्म इस प्रकार से डिफाइंड हो रही है वन अपॉन एन, मान लेते हैं, है ना। तो फंडा क्लियर है बॉस। अगर एन की वैल्यू वन लूंगा, नेचुरल नंबर पर डिफाइंड होता है सीक्वेंस, ये बात अच्छे से दिमाग में रखिएगा। एन की वैल्यू वन लूंगा तो वन आएगा, एन की वैल्यू टू लूंगा तो वन बाई टू आएगा, थ्री लूंगा तो वन बाई थ्री आएगा, फिर वन बाई फोर आएगा, ऐसे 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 इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स मेरे पास बन जाएगी। अब ये सीक्वेंस किसको कन्वर्ज कर रहा है भैया? ये सीक्वेंस एल को कन्वर्ज कर रहा है। और एग्जाम में जब न्यूमेरिकल आएंगे ना तो इनको देख के घबराना नहीं है। अगर डेफिनेशन क्लियर है, कॉन्सेप्ट क्लियर है, मैं बार बार कहता हूं एग्जाम फॉर्मूला का रट्टा मारने के बजाय आप कॉन्सेप्ट को बारीकी से समझो, कॉन्सेप्ट की जो थ्योरी होती है उसको समझो, क्योंकि अगर कॉन्सेप्ट की थ्योरी अच्छे से क्लियर है तो आप अनगिनत क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। अगर आपने एक फॉर्मूला रट्टा मार लिया तो एक फॉर्मूले का मतलब एक ही सवाल आपको आता है, या उस सवाल के जैसे बहुत सारे सवाल आप कर सकते हैं। लेकिन थ्योरी को आपने पढ़ लिया अच्छे से, गहराई से, तो एक बात समझ लीजिए, आप बहुत सारे क्वेश्चन का जवाब दे सकते हैं, अलग अलग क्वेश्चन का जवाब दे सकते हैं। तो आप देखिए, ये जो कॉन्सेप्ट मैंने समझाया है कहानी के माध्यम से, ये कहानी के माध्यम से इसका आंसर कैसे आता है। एक बात देखिए, ये मेरा एक नंबर है, मान लेते हैं ये जीरो है, है ना, और ऐसे वन टू थ्री इस प्रकार से नंबर्स आएंगे, इधर माइनस के आएंगे, इधर प्लस के आएंगे। कहानी क्लियर है? अब सुनो भैया, हम तो भैया नेचुरल नंबर पे काम कर रहे हैं, सीक्वेंस नेचुरल नंबर पे डिपेंड होता है। जैसे एन की वैल्यू वन आएगी, आउटपुट क्या आएगी? आउटपुट बोले तो क्या रिजल्ट आएगा? आउटपुट आएगी वन। यस, हम वन पर पहुंच गए। जैसे एन की वैल्यू वन रखी, हमारे पास ए वन क्या आया? हमारा ए वन आया वन, ये हमारा ए वन है, कहां आया? वन आया। अच्छा जी, हाँ। एन की वैल्यू टू ली तो मेरे पास ए टू कितना आया? ए टू, ए टू कहां मिलेगा? वन बाई टू यहां मिलेगा भैया, मतलब ठीक आधा। अब एक बात मैं आपको यहां से पिक्चर क्लियर कर देता हूं, आगे जितनी भी टर्म्स आएंगी ना एन की किसी भी नेचुरल नंबर पर, वो टर्म्स वन बाई टू और जीरो के बीच में नहीं आएगी, कभी नहीं आएगी। थ्री लेंगे वन बाई थ्री कहां आएगा? इधर आएगा। वन बाई फोर कहां आएगा? इधर आएगा। वन बाई फाइव कहां आएगा? इधर आएगा। वन बाई सिक्स कहां आएगा? इधर आएगा। वन बाई सेवन इधर, वन बाई एट इधर। बोले तो अगर आपके दिमाग में चल रहा है सर जी A thirty seven one by thirty seven है, किधर मिलेगी? अरे भैया इधर ही मिलेगी रे, इधर मिलेगी, इधर इधर। मतलब इधर कोई टर्म नहीं है, इधर कोई टर्म नहीं है, इधर कोई टर्म नहीं है। सारी टर्म्स कहां आ रही है? मतलब ये सारी की सारी टर्म्स भैया इधर आ रही है, इधर आ रही है, है ना। इसको छोड़ के, इसको छोड़ के ये इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स। मैंने बोला था, दूध का एग्जांपल दिया था कि कुछ एक टर्म बाहर रहती है तो रहने दो। अब देखिए इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स कहां आएगी? अरे भैया जीरो और वन बाई टू के बीच में आएगी। बोले तो पड़ोसी, कौन पड़ोसी? जीरो का राइट पड़ोसी। ये जीरो है और ये जीरो का राइट पड़ोसी, यहां अपसाइलन है, तो बोले तो ये जीरो प्लस अपसाइलन है। अब यहां पर इसका जो लेफ्ट पड़ोसी है उसका कोई रोल नहीं है, लेफ्ट पड़ोसी का कोई रोल नहीं है, नहीं कोई नहीं भी हो सकता। क्या दिक्कत पड़ती है, क्या दिक्कत है? क्यों? यहां पर कोई नेगेटिव नंबर तो आने से रहा, तो सारा का सारा रोल दाएं पड़ोसी की तरफ आएगा। अब थोड़ा दिमाग लगाए ना, तो यहां अपसाइलन की वैल्यू पता है क्या है? 0.5। अब कोई ये कह रहा है सर जी मैं तो 0.6 लूंगा, हाँ ले ले भाई, 0.4 ले ले भाई, 0.3 ले ले भाई, कुछ भी ले लो, 0.1 ले लो, हाँ ले लो 0.1। जीरो और 0.1 के बीच में इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स आएंगी, बहुत सारे रियल नंबर्स है। तो कहने का मतलब अपसाइलन बहुत बहुत कुछ भी हो सकता है।
एप्सिलॉन जीरो का बिल्कुल पड़ोसी, राइट, उसके बिल्कुल बगल में बैठा होता है, है ना। कुछ भी ले लो इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स, तो कहने का मतलब बहुत सारी टर्म्स इधर आएगी, तो मतलब जीरो के नेबरहुड में आएगी। तो ये कहानी को समझें तो सीधा सा अर्थ है कि ये सीक्वेंस ए एन है ना, वो कन्वर्ज करेगा जीरो को। क्या बात है सर जी, कन्वर्जेस टू जीरो, भाई वाह मजा आ गया। क्या बोले, किसको कन्वर्ज करेगा? जीरो को कन्वर्ज करेगा। मैंने कोई मैथमेटिक्स का रूल नहीं लगाया, मैंने कोई फॉर्मूला नहीं लगाया, मैंने सिर्फ कॉन्सेप्ट की जो कहानी है, अरे भैया ये दूध वाली कहानी लगाई है बस, कोई फॉर्मूला नहीं लगाया, कोई फॉर्मूला का रट्टा नहीं मारा, बस मैंने क्या किया है, कहानी को रिलेट किया, ये कहानी, ये कहानी, इस कहानी को रिलेट किया है। और एग्जाम्पल आपके सामने है कि infinite number of terms zero के पास आ रही है, तो मतलब सीक्वेंस कन्वर्ज करेगा भैया जीरो को। ये है खेल इसका, क्लियर पिक्चर है। और आपने एक यहां से एक बात और देख ली कि एप्सिलॉन की वैल्यू कुछ भी डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है। अब इसी बात को मैं और अच्छे से क्लियर करता हूं, ये बता देता हूं कि m जो है वो डिपेंड कैसे करता है। M डिपेंडिंग ऑन एप्सिलॉन, मतलब m जो है, ये m जो है वो एप्सिलॉन पर कैसे डिपेंड करता है, इस कहानी को मैं बताता हूं। चलिए यहां से हमने देखा कि इस एग्जाम्पल, इसी एग्जाम्पल से बताऊंगा, इसी से कर देता हूं। सीक्वेंस किसको कन्वर्ट कर रहा है? जीरो को। सीक्वेंस कन्वर्जेस टू जीरो। अभी तो मैंने सिर्फ कहानी का इस्तेमाल किया, अब मैथमेटिकल टर्म का इस्तेमाल करते हैं। चलिए इसका मतलब क्या है? अरे भैया इसका अर्थ क्या निकलता है? अरे गणित ये कहता है, गणित ये कहता है कि सर जी ये हो रहा है खेल। हाँ मतलब अब आपको हर एक बात क्लियर हो जाएगी। अगर मैंने ये लाइन लिखी है ना, अगर मैंने ये लाइन लिखी है तो भैया इस लाइन का मतलब यही है और कुछ और नहीं है। क्या बोलते हो? यही बात है ना। एल का, एल की भूमिका कौन निभा रहा है? जीरो। अरे एल यहां पर जीरो बन गया भैया, मतलब ए एन कन्वर्ज कर रहा है जीरो को, है ना, यही तो मतलब इसका। अब आगे देखो, इसका मतलब क्या है? Modulus a n less than epsilon for all n greater than equal to m. मैं ये बताने, मैं ये बताने वाला हूं कि m डिपेंड कैसे करता है एप्सिलॉन पर। क्लियर है? अब देखो एक बात बताइए, मैं एप्सिलॉन की वैल्यू कुछ देर के लिए, एप्सिलॉन की वैल्यू मैं अगर एप्सिलॉन की वैल्यू मैं ले लूं 0.1 थोड़ी देर के लिए, मान लेते हैं, ले लेते हैं, तो मैं ये बताने वाला हूं कि एप्सिलॉन चेंज होने पर m की वैल्यू चेंज होती है, मतलब m डिपेंड हो रहा है एप्सिलॉन पर। कैसे देखिए, थोड़ी देर के लिए मैंने एप्सिलॉन 0.1 ले लिया, तो यहां पर क्या आएगा? Mod a n less than 0.1। Clear है? अच्छा जी, for all n greater than equal to m. अच्छा जी, अब सीक्वेंस के अंदर जो भी टर्म्स आएंगी सारी पॉजिटिव आ रही है, देख लो, कोई नेगेटिव नहीं आ रही, तो यहां से मोड को हटाया जा सकता है। इसका मतलब a n less than 0.1।
ए एन की वैल्यू क्या है, ए एन की टर्म क्या है, ये देखो ए एन की वैल्यू क्या है, वन अपॉन एन, तो यहाँ रख दीजिए भैया one upon n less than one upon ten. अरे जीरो पॉइंट वन क्या होता है भैया, वन अपॉन टेन होता है कि नहीं होता है, for all n greater than equal to m, for all n greater than equal to. अब मुझे आप एक छोटी सी प्यारी सी बात बता दीजिए, एक छोटी सी प्यारी सी बात बता दीजिए, जो भी लोग नए आए ना वो लाइक जरूर करके जाए भैया, बहुत मेहनत से काम कर रहे हैं, आपके लिए एफर्ट लगा रहे हैं, तो एक बार लाइक तो बनता है यार। आप जब जब लाइक करते रहते हैं ना, कमेंट करते रहते हैं, मेरा मोटिवेशन बढ़ जाता है यार, मतलब मैं मोटिवेट हो जाता हूँ और एनर्जी बढ़ जाती है, काम करने में मज़ा आ जाता है, और फिर चाहे एक घंटा क्या दो घंटा भी खड़ा होकर पढ़ा सकता हूँ। बस आप लाइक और कमेंट करते रहा करो। अब देखिए ए एन की value one upon n less than one upon ten for all n greater than equal to. एक बात बताइए दोस्तों, यहां पर एन की ऐसी कौन सी वैल्यू है जो फिट बैठेगी यहां पर, जो इस कंडीशंस को होल्ड पर रखेगी? अरे भैया ग्यारह, मतलब यहां से एक पिक्चर क्लियर है कि m की वैल्यू ग्यारह होगी तभी पर ये, तभी ये इनइक्वलिटी होल्ड करेगी। यहां पर ग्यारह रखोगे, यहां पर आप ग्यारह रखोगे ना तभी खेल बनेगा। एक बटे ग्यारह लेस देन एक बटे दस, ये बात सत्य है। अगर आपने यहां दस रखा तो फॉल्स हो जाएगा। एक बटे दस लेस देन नहीं होता एक बटे दस से। एन की वैल्यू नो नहीं हो सकती, one by nine less than one by ten नहीं हो सकता, फॉल्स। मतलब कि वन अपॉन इलेवन ही यहां पर पहला नंबर आएगा। तो मतलब पिक्चर क्लियर है कि जब एप्सिलॉन की वैल्यू जीरो पॉइंट वन है तो एम की वैल्यू ग्यारह ही आएगी, कुछ और नहीं आएगी। अगर आपने एप्सिलॉन चेंज किया तो भैया एम को चेंज होना पड़ेगा। देखिए कैसे, आपने मान लीजिए एप्सिलॉन की वैल्यू ले ली जीरो पॉइंट टू, आपने ले लिया एप्सिलॉन की वैल्यू जीरो पॉइंट टू, तो खेल बदल जाएगा, एम की वैल्यू बदल जाएगी। मतलब मैं ये प्रूव कर दूंगा कि एम डिपेंड करता है एप्सिलॉन पर। देखो देखिए क्या कहानी हो जाएगी। जैसे हम लोग यहां पर mod of a n less than zero point two, clear है, तो इसका मतलब one upon n less than zero point two, one upon n less than one by five, by zero point two का मतलब कितना होता है, जीरो पॉइंट टू बोले तो वन अपॉन फाइव। अब यहां मुझे बताइए एन की वैल्यू क्या आएगी, यहां पर एम को छह होना पड़ेगा, बोले तो n greater than equal to six होना पड़ेगा। One upon six less than five होगा तभी सत्य होगा, वन अपॉन फोर नहीं चलेगा यहां पर, यहां पर वन अपॉन इलेवन चल जाएगा। लेकिन एक बात क्लियर है कि जैसे जैसे एप्सिलॉन चेंज हो रहा है एम चेंज हो रहा है। अब इस एप्सिलॉन पर ये एम आया और इस एप्सिलॉन पर ये एम आया, इस एप्सिलॉन पर ये वाला, मतलब जब ये वाला एप्सिलॉन है तो हमारा ये वाला एम आया।
क्या समझते हो? यही कहानी है ना। तो मैंने ये प्रूव कर दिया कि किस प्रकार से एप्सिलॉन एम जो है वो किस प्रकार से एप्सिलॉन पर डिपेंड करता है। तो अभी मैं पिक्चर सारी फिर से दोहरा देता हूं। अभी तक हमने क्या पढ़ा है, जो लोग नए जुड़े हैं उनको मैं पिक्चर क्लियर कर देता हूं फटाफट। देखिए पचास लोग देख रहे हैं और लाइक चालीस ही आ रहे हैं। लाइक बढ़ाओ भैया, लाइक बढ़ाओ, लाइक बढ़ाओ, मोटिवेशन मिलता है। अभी और पढ़ाऊंगा, अभी आपको मैं कन्वर्जेंट सिखाया, डाइवर्जेंट भी तो चलना है। लाइक करते रहो, समय आपके साथ रहना है। देखो मैंने आपको क्या बताया, मैंने कन्वर्जेंट की कहानी बताई है, जो लोग अभी अभी आए उनको बता देता हूँ। कन्वर्जेंट की कहानी मैंने सिखाई है कि कन्वर्जेंट की शकल कैसी होती है, ये डेफिनेशन होती है, किस प्रकार से इस कॉन्सेप्ट को मैंने समझाया। अब देखिए मैंने कन्वर्जेंट की शक्ल दिखाई, मैथमेटिकल डेफिनेशन को इससे कन्वर्ट, इससे रिलेट करवाया, फिर उसके बाद मैंने समझाया कि n greater than equal to m ये क्या चीज होती है। फिर मैंने बताया कि दूध वाले की कहानी क्या है, और फिर मैंने आपको बताया कि जो m है वो किस प्रकार से डिपेंड करता है एप्सिलॉन पर। उम्मीद करता हूं इन तीन से चार स्टेप्स में मैंने आपको convergent sequence की बारीक से बारीक बात बता दी है। अब आपको रट्टा नहीं मारना पड़ेगा कि अगर कोई सीक्वेंस कन्वर्ज करता है किसी पर्टिकुलर पॉइंट की तरफ तो सीधा सा अर्थ है उस सीक्वेंस की बहुत सारे इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स किसी पॉइंट की तरफ कन्वर्ज होती है। ये खेल है भैया। अब देखिए जो स्टार्टिंग में डेफिनेशन बताई थी ना, जिसको आप बोरिंग लग रही थी आपको, यार आप कहते हैं तो याद ही नहीं हो रही है, तो रट्टा मारना पड़ रहा है, सुबह याद की शाम को भूल गए, है ना, अच्छे से याद करके आए, कॉन्फिडेंस बन गया और थोड़ी देर में दोस्तों के साथ घूमे फिरे, फिर दिमाग से पूरा साफ हो गया। अब नहीं भूलोगे। ये जो कहानी सिखाई है, इस कहानी से ये डेफिनेशन, ये डेफिनेशन अब आपको देखो किस प्रकार से काम आएगी। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये है डेफिनेशन। अब जो कहानी मैंने सिखाई है आपको, वो कहानी इस डेफिनेशन में कैसे काम करती है। देखो, a sequence a n is said to converge to a real number L if for every for any given epsilon greater than zero, कोई भी एप्सिलॉन हो सकता है वो। There exist a positive integer m, ये m क्या होता है ये बात पता चल गई, ये एप्सिलॉन कहां से आता है ये बात पता चल गई, और ये पता चल गया कि m कैसे डिपेंड करता है, ये बात क्लियर हो गई, और ये भी क्लियर हो गया ये जो चीज दिखती है ना खतरनाक सी, ये जो फंडा दिखता है, अरे ये भैया बिल्कुल आसान हो गया, ये खेल हो गया। देखो ये पड़ोसी है, ये वही पड़ोसी है जिससे आप अभी मिलकर आए हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आपका जो ए एन है ना, आपका जो ए एन है वो ए एन भैया less than L plus epsilon और ग्रेटर देन है एल माइनस एप्सिलॉन से। इसका मतलब ये है भैया, ये है इसका खेल सारा। क्या समझे? यही तो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि ये जो डेफिनेशन है convergent sequence की, कि सीक्वेंस कन्वर्ज करता है एक रियल नंबर एल को for epsilon greater than zero there exist a positive integer m, mod of n minus L less than epsilon for n greater than equal to m। ये डेफिनेशन है कोई सीक्वेंस कन्वर्ज करता है किसी रियल नंबर एल को। उम्मीद करता हूं ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि कैसे रिलेट करते हैं, ठीक है। और जो नंबर एग्जिस्ट करता है एल, उसको कहते हैं भैया limit of the sequence A N, और मतलब limit of sequence A L is equal to L. इसका मतलब है अगर ए एन एन को, ए एन एल को कन्वर्ज कर रहा है, कब कर रहा है? जब एन इन्फिनिटी का अप्रोच करता है। मतलब इसका मतलब, इसका मतलब एक ही होता है, और मतलब जब एन इन्फिनिटी की तरफ जाएगा तो ए एन एल की तरफ जाएगा। वो ग्राफ बताया था मैंने आपको यहां पर, देखो एल जब एन जब इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है तो ए एन कहां जा रहा है? एल की तरफ जा रहा है। समझे कि नहीं समझे? ये है कॉन्सेप्ट, ये है कॉन्सेप्ट। तो इसको लिमिट ऑफ द सीक्वेंस भी कहते हैं एल को। तो ये है डेफिनेशन कन्वर्जेंट ऑफ सीक्वेंस की। उम्मीद करता हूं convergent sequence समझ में आया होगा कि convergent sequence क्या होता है, ग्राफिकली चीजों को समझा है, कहानी के माध्यम से समझा है। अभी क्लास खत्म नहीं हुई भैया, अभी पंद्रह, दस पंद्रह मिनट और लेंगे आपका। अभी मैंने एक कॉन्सेप्ट समझाया आपको, क्या समझाया है कि convergent sequence क्या होता है, कैसे दिखता है, क्या कहानी है, क्या इसकी शक्ल है, कैसे याद रखना है। आप convergent sequence को कभी नहीं भूलोगे आप। अगला कॉन्सेप्ट मैं आपको लेकर चलता हूं, divergent sequence क्या होता है, उसकी भी शक्ल बताऊंगा भैया, उसकी पीछे भी कहानी है। चलिए अब जान लेते हैं क्या है डाइवर्जेंट की कहानी। डाइवर्जेंट की कहानी पहले इसकी डेफिनेशन देखते हैं क्या, फिर इसकी शक्ल बनाएंगे। अगर convergent sequence पसंद आ गया, समझ आ गया convergent sequence की कहानी, तो जो लोग लगातार मेरे साथ शुरू से जुड़े हुए हैं, जिनको convergent sequence समझ आ गया, एक बार लाइक कर दीजिए, थम्स अप कर दीजिए, एक बार मुझे बता दीजिए कि आपको समझ में आया कि नहीं आया, कैसी लगी ये क्लास, convergent sequence कैसा लगा मुझे बताइएगा। उसके बाद मैं divergent sequence की तरफ चलता हूं। जी हाँ, बताइएगा कैसी लगी ये क्लास, आप बताइए convergent sequence कैसा लगा आपको। जी हाँ, देख रहा हूं मैं आप लोगों की तरफ ही देख रहा हूं, आपका कमेंट ही देख रहा हूं मैं। चलिए अब divergent sequence, जी हाँ सबके कमेंट आ रहे हैं, बढ़िया जबरदस्त, बहुत अच्छा, गुड इवनिंग, नमस्कार सभी को। चलिए अब आप जानते हैं कि ये divergent sequence क्या होता है। देखिए divergent sequence क्या कहता है, कहता है a sequence a N is said to diverge to plus infinity. Convergent के उल्टी कहानी है, बिल्कुल कन्वर्जेंट के विपरीत कहानी है भैया, कन्वर्जेंट के उल्टा खेल चलेगा। कन्वर्जेंट ये कहता है किसी पॉइंट की तरफ खींचे चलो, तो डाइवर्जेंट कहता है नहीं रे बिखर जाओ, एक पॉइंट की तरफ तो बिल्कुल नहीं जाना, बढ़ते चलो, या तो उधर या फिर उधर।
है ना। जैसे डाइवर्जेंट लोग हैं कुछ जो एग्जाम में फॉर्म भर दिए हैं और तैयारी कर रहे हैं लेकिन तैयारी नहीं कर रहे हैं। अब जो लोग कन्वर्जेंट है ना वो इस एग्जाम को क्वालिफाई कर जाएँगे। जो लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, TGT PGT exam की तैयारी कर रहे हैं, जो कन्वर्जेंट है मतलब एक जगह अपना ध्यान लगाकर एकत्रित करके अपने ध्यान को सारा फोकस कर रखा है एक पर्टिकुलर अपने सिलेबस पर, अपने कॉन्सेप्ट पर, वो एग्जाम को क्वालिफाई करेंगे। और जो डाइवर्जेंट है, कभी कुछ कर रहे हैं, आज कुछ कर रहे हैं, सुबह किसी के साथ घूम रहे हैं, शाम को किसी के साथ घूम रहे हैं, कल दोस्तों के साथ चले गए थे, संडे को पिक्चर देखने जा रहे हैं, है ना। ऐसा भैया डाइवर्जेंट रहोगे ना तो एग्जाम क्वालिफाई नहीं होगा। मैथमेटिक्स बहुत कुछ सिखाता है, कन्वर्जेंट हो जाओ एग्जाम की तरफ, एग्जाम के सिलेबस के नेबरहुड में चले जाओ, एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा। चलिए, तो divergent sequence क्या कहता है? A sequence n is said to divergent to plus infinity if for each positive number k। हाँ, एक के कहां से आया गया अभी समझाता हूं। For each positive number k there exist a positive integer m depending on k। क्या m k पर डिपेंड करता है? मैं कहता हूं हाँ, प्रूव करूंगा कैसे करता है, समझिए, बने रहिए मेरे साथ। Such that a n greater than k, a n बड़ा होगा k से, for all n greater than equal to m, limit n approach to infinity, n is equal to infinity। नहीं आया समझ में सर, ग्राफ बनाइए, शकल दिखाइए जैसे कन्वर्जेंट की दिखाई थी, फिर याद रहेगा। चलिए अब डाइवर्जेंट की शक्ल बनाते हैं, देखते हैं डाइवर्जेंट कैसा दिखता है। भाई आ जाओ, है ना। फिर ये देखिए, अगर ये कहानी समझ में आई डाइवर्जेंट टू प्लस इन्फिनिटी, ये कहानी क्लियर हो जाएगी। डाइवर्जेंट टू माइनस इन्फिनिटी क्या होता है। एक बात अच्छे से दिखा पता समझ लीजिए कि अगर कोई सीक्वेंस डाइवर्जेंट है तो वो या तो प्लस इन्फिनिटी को होगा, मैंने या तो बोला है, या फिर माइनस इन्फिनिटी को होगा, दोनों एक साथ कभी नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा कि प्लस इन्फिनिटी को भी डाइवर्ज हो गया और माइनस इन्फिनिटी को नहीं रे, ऐसा नहीं होगा। या तो प्लस को ही होगा या माइनस को ही होगा, ये खेल समझ लीजिए। चलिए अब समझते हैं कि प्लस इन्फिनिटी को जो होता है, आपने कुछ बात बताई है, एक रियल नंबर के निकलता है, एक एम एग्जिस्ट करता है इंटीजर जो कि डिपेंड करता है के पर, और ये कहानी क्या है सकल, चलिए समझते हैं। देखिए आपके पास एक सीक्वेंस है भैया ए एन, करेक्ट है। अगर आप ये कहते हैं कि ये सीक्वेंस कन्वर्ज कर डाइवर्जेंट है, किसको, प्लस इन्फिनिटी करे भैया, diverges to, diverges to plus infinity, है ना। आपने एक बात कही कि sequence a n diverge to plus infinity है, इसका मतलब समझो क्या है, शकल देखो क्या है इसकी। इसका मतलब क्या है भाई, सीक्वेंस है तो इसके अंदर इनफाइनाइट टर्म्स होंगी, a one, a two, a three, dot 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 dot, a n, a n plus one, dot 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 dot, infinite terms होगी। हाँ भैया बहुत सारी टर्म्स है। अब देखिए कहानी क्या है, शकल देखिए क्या है, बड़ी खूबसूरत शकल है इसकी।
ये हमारा जीरो है भैया, सही बात है सर जी। इधर माइनस इन्फिनिटी बैठा हुआ है और उधर प्लस इन्फिनिटी बैठा हुआ है, ठीक बात है, बिल्कुल सही बात है। अब ये डाइवर्जेंट टू प्लस इन्फिनिटी क्या खेल है ये देखिए, कहता है कि इस रियल लाइन के ऊपर जीरो है, प्लस की वैल्यूज है, माइनस की वैल्यूज है। इस रियल लाइन पर एक ऐसा पॉजिटिव रियल नंबर मिलता है, हमने उसको नाम दे दिया के, कैपिटल के, हमने यहां मान लिया कि वो ये है। अब के की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, सौ, दो सौ, हजार, करोड़, दस करोड़, आप कितनी मान लो, क्योंकि इनफाइनाइट है, इन्फिनिटी है, कहाँ एंड है कुछ नहीं पता। जहां आप बोल रहे हैं उससे आगे भी कुछ ना कुछ मिलेगा भैया। अब समझ लीजिए मैंने मान लिया भाई के यहां है, तो डाइवर्जेंट टू प्लस इन्फिनिटी का ग्राफ बिल्कुल कन्वर्जेंट के उल्टा होता है। एक बार हल्का सा फील लेकर आइए कि कन्वर्जेंट का ग्राफ कैसा था। कन्वर्जेंट का ग्राफ भैया ऐसा था कि सीक्वेंस की बहुत सारी टर्म्स किसी एक पॉइंट की तरफ आ रही थी, किसी एक पॉइंट की तरफ आ रही थी। डाइवर्जेंट इसके खिलाफ काम करता है, वो कहता है कि अगर कोई सीक्वेंस डाइवर्जेंट है ना तो उसकी बहुत सारी टर्म्स एक पॉइंट की तरफ आने की बजाय बिखर जाएंगी। कैसे? देखो, इस एक ऐसा नंबर के मिलेगा कि उस नंबर के से बड़ी टर्म्स आएंगी सारी की सारी। ये लीजिए, ऐसे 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 ऐसे, ऐसे, मतलब एक जगह नहीं आएगी भैया, फैलती चली जाएगी, डाइवर्ज हो जाएगी, बिखर जाएगी। और उस बिखरने के लिए जहां से बिखरनी शुरू होगी वहां कोई ऐसा नंबर के मिलेगा। और देखिए कुछ एक टर्म यहां भी आ सकती है, कुछ एक आ गई, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स कहां होगी? किसी एक ऐसा रियल नंबर होगा, उससे बड़ी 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 होती चली जाएगी। समझिए इस बात को। अब मैं समझाता हूं कि के क्या चीज है। हालांकि के को मैंने बता दिया, कोई भी एक रियल नंबर हो सकता है। अब इस के को और उस डेफिनेशन में जो एम था उसको आपस में कनेक्शन बनाता हूं। मान लीजिए, मान लीजिए आपके दिमाग में आया कि सर के की वैल्यू को ले लीजिए 14, हाँ ले लेते हैं, क्या दिक्कत है, मान लीजिए के तो कुछ भी हो सकता है, पॉजिटिव बोला है मैंने, कैसा नंबर है? Positive real number. Divergent to plus infinity में पॉजिटिव रियल नंबर। इतना तो क्लियर होगा कि भाई डाइवर्जेंट टू प्लस इन्फिनिटी की शकल ही ऐसी होती है, ये शकल होती है, है ना। मतलब बहुत सारी infinite number of terms, infinite number of terms किसी एक नंबर से आगे चलती जाती है, चलती जाती है, चलती जाती है, एंड नहीं होती, चलती जाती, बहुत सारी इनफाइनाइट टर्म्स। अब इस शकल को मैं डेफिनेशन बनाने वाला हूं, इसी शकल को मैं डेफिनेशन बनाता हूं। कैसे बनाता हूं देखो, के की वैल्यू मैंने ले ली 14, अच्छा जी बहुत सारी टर्म्स हैं, है ना, तो मैं मान लेता हूं ए एन है। अब ए एन की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, चार पांच छह, A four, A five, A six, A seven, बहुत सारी हो सकती है। A N greater than fourteen है, A n greater than fourteen है। तो आप मुझे एक बात बताइए, ए एन जब ग्रेटर देन फोर्टीन है तो आप ए एन की वैल्यू क्या लेकर चलेंगे? ए एन की वैल्यू फोर्टीन से बड़ी होगी आपकी। अगर आपने ये जो सीक्वेंस है, इस सीक्वेंस की एनथ टर्म आपने इस प्रकार से डिफाइंड करी है, ये सीक्वेंस जो है इसके अंदर आपने एनथ टर्म को इस प्रकार से डिफाइन कर दिया एन स्क्वायर, कुछ भी ले सकते हैं। जैसे पिछले एग्जांपल कन्वर्जेंट मैंने वन अपॉन एन लिया था, मैं ऐसा एग्जांपल फिट कर रहा हूं यहाँ पर जो इस डेफिनेशन को सेटिस्फाई करे। मैंने ले लिया एनथ टर्म मेरी क्या है, एन स्क्वायर। तो भैया देखिए, जब एन की वैल्यू वन होगी तो ए वन की वैल्यू आएगी वन का स्क्वायर वन, एन की वैल्यू टू होगी ए टू की वैल्यू आएगी टू का स्क्वायर फोर, एन की वैल्यू थ्री आएगी तो ए थ्री की वैल्यू आएगी थ्री का स्क्वायर नाइन, एन की वैल्यू फोर होगी तो ए फोर आएगा भैया चार का सोलह, फिर पच्चीस, क्या समझते हो, छत्तीस, उनचास, इस प्रकार से चलता जाएगा। तो एक बात बताइए, आपने के की वैल्यू ले ली फोर्टीन, तो अभी भी इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स ऐसी है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स ऐसी है, यहां पकड़ना है के अगर मैं फोर्टीन ले रहा हूं तो एम क्या आएगा, लगाइए दिमाग, एम की वैल्यू ऐसी कौन सी ले, मतलब कौन सी ऐसी टर्म आएगी जो इसको सेटिस्फाई करेगी। सीधी सी बात है, एम की वैल्यू मुझे यहां पर क्या लेनी पड़ेगी, फोर लेनी पड़ेगी। एम की वैल्यू क्या लेनी पड़ेगी, फोर। क्यों? अगर इस कंडीशन को सेटिस्फाई करना है तो n greater than equal to four होना पड़ेगा। मतलब जो मैं कहता हूं ना डेफिनेशन में, n greater than equal to m, एक पॉजिटिव इंटीजर m निकल कर आएगा एक रियल नंबर k के लिए कि n greater than equal to m होगा, तो m की वैल्यू यहां पर फोर सेट होगी। क्यों? जैसे ही a4 आएगा, a4 की वैल्यू आएगी सिक्सटीन और सिक्सटीन बड़ा होता है फोर्टीन से, a5 क्या आएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव बड़ा होता है फोर्टीन से, तो मतलब A four, A five, A six, A seven सारे बहुत सारे इनफाइनाइट टर्म्स ऐसी होंगी जो इस के से बड़ी हो जाएगी। तो ये फंडा है भैया डाइवर्जेंट टू प्लस इन्फिनिटी का कि इस रियल नंबर लाइन के ऊपर एक के ऐसा मिलेगा। अब किसी के दिमाग में आ रहा होगा कि सर आपने तो के फोर्टीन ले लिया, मैं तो कहता हूं के को आप सौ लेकर अप्रूव करके दिखाओ, ये डाइवर्जेंट है, अभी कर देता हूं। अब किसी के दिमाग में आ रहा है सर के की वैल्यू हंड्रेड, हंड्रेड पे करके दिखाओ, अभी कर देता हूं, अभी कर देता हूं। ये देखिए A n greater than K, आपने लिया के की वैल्यू हंड्रेड, तो आपको नहीं लगता कि ऐसी बहुत सारी टर्म्स ऐसी हैं जो हंड्रेड से बड़ी होंगी? अरे बहुत सारे इनफाइनाइट टर्म्स हैं। अगर आपने के की वैल्यू हजार भी ले ली, एक करोड़ भी ले ली ना, तो भी ऐसी बहुत सारे नेचुरल नंबर्स आएंगे जिनका स्क्वायर करेंगे, ऐसी बहुत सारी टर्म्स आएंगी जो एक करोड़ से बड़ी हो जाएंगी। ये वादा रहा। अगर आप हंड्रेड लेंगे ना तो यहां पर m की वैल्यू को क्या रखना पड़ेगा भैया, ग्यारह रखना पड़ेगा रे। क्यों?
A n greater than equal to k है तो n greater than equal to eleven ही सेट होगा यहां पर, क्योंकि ए इलेवन क्या आएगा, एक सौ इक्कीस आएगा और एक सौ इक्कीस हंड्रेड से बड़ा होता है। क्यों? अगर हम नौ लेंगे तो इक्यासी आएगा, नाइन का स्क्वायर एटी वन, दस लेंगे तो वो हंड्रेड हो जाएगा, हंड्रेड तो ग्रेटर देन हंड्रेड होता नहीं है, तो इलेवन आएगा यहां पर। तो कहने का मतलब कोई भी एक रियल नंबर के ले रहे हैं तो उस रियल नंबर के के लिए बहुत सारी टर्म्स ऐसी आएंगी, मतलब इस रियल एक पॉजिटिव इंटीजर ऐसा मिलेगा कि उस पर जो टर्म्स बनेगी और उससे बड़ी टर्म्स बनेगी उस रियल नंबर के से बड़ी हो जाएगी। यह है कहानी डाइवर्जेंट की। तो मैंने कॉन्सेप्ट को रिलेट करा दिया है कि एक ऐसा एक ऐसा पॉजिटिव रियल नंबर एग्जिस्ट करेगा there for each for each each, या फिर ऐसा लिखते हैं, मैं इसको यहां यहीं लिख देता हूं, ए यहां लिख देते हैं, यहां लिख देते हैं इस डेफिनेशन को, for a positive real number k there, मैं डेफिनेशन बना रहा हूं, there exist a real number, a positive real number, there exist a positive integer करेगा, sorry there exist real number तो ये, there exist a positive integer m। अच्छा ये इंटीजर क्यों है? क्योंकि इंटीजर तो टर्म देता है, अगर सेवन है तो ए सेवन टर्म आएगी, इंटीजर अगर आठ है तो ए एट टर्म्स आएगी। अब अब ए वन पॉइंट सेवन है तो ए वन पॉइंट सेवन कोई टर्म थोड़ी ना होती है यार, क्या समझ रहे हो? तो यहां पर इंटीजर क्यों आया पता होना चाहिए क्यों आया। There exist a positive integer m such that such that a n greater than k for all n greater than equal to m। ये डेफिनेशन है। अरे भैया ये डेफिनेशन मैंने इस शकल से रिलेट करा दी, अगर ये शकल समझ में आ गई, ये शकल पहचान में आ गई तो ये डेफिनेशन कभी नहीं भूलोगे, कभी नहीं भूलोगे डेफिनेशन। मतलब इस रियल नंबर लाइन पर एक ऐसा पॉजिटिव नंबर आएगा, कोई भी आ सकता है वो, उस पॉजिटिव नंबर पर एक ऐसा m निकल कर आएगा। जैसे मान लीजिए आपने k की वैल्यू चौदह ली है तो m कितना आया, m की वैल्यू चार लेने पर ही खेल इनफाइनाइट टर्म्स बनेगी जो k से बड़ी आएगी। K की वैल्यू आपने हंड्रेड ले ली तो m की वैल्यू इलेवन लेने पर ही बहुत सारी टर्म्स है जो k से बड़ी आएंगी। तो मतलब जैसे जैसे k चेंज होगा वैसे वैसे m भी चेंज होगा। क्या समझे? तो किसका मतलब m डिपेंड किस पे कर रहा है, k पे कर रहा है कि नहीं कर रहा है? तो मतलब जो डेफिनेशन है कि m डिपेंडिंग ऑन k, खेल समझ में आ गया होगा। K अगर ये है तो m उससे बड़ी टर्म्स पर ही k से बड़ी वैल्यू देगा। तो जैसे जैसे k चेंज होगा m भी चेंज होगा। आप k कुछ भी ले लो, इनफाइनाइट टर्म्स ऐसी आएंगी जो k से बड़ी हो जाएंगी।
तो ये डाइवर्ज कर जाएगा प्लस इन्फिनिटी को। मतलब जो मैंने बोला है, मतलब जो मैंने यहाँ पर खेल समझाया है कि for sequence divergent to plus infinity है, तो कोई भी ऐसा पॉजिटिव रियल नंबर ले लो आप के, उसके लिए ईच बोला है, कोई भी ले लो आप, एक ऐसी टर्म एग्जिस्ट करेगी m depending on k such that a n greater than k for all n greater than equal to m। और जब डाइवर्जेंट प्लस इन्फिनिटी होता है तो nth टर्म क्या होता है, अप्रोच करता है इन्फिनिटी को। और इस कॉन्सेप्ट को समझाते समझाते मैंने एक एग्जाम्पल भी आपको दे दिया है, अगर ध्यान से देखो तो ये एग्जाम्पल मैंने आपको सामने यहाँ बनाया है, अभी कहाँ बनाया है, ये रहा, ये रहा, ये एग्जाम्पल मैंने जो बनाया है ये क्या है, ये सीक्वेंस क्या है, डाइवर्जेंट है, किसको भैया, इन्फिनिटी को, प्लस इन्फिनिटी को। तो उम्मीद करता हूं ये डाइवर्जेंट का जो कंसेप्ट है, डाइवर्जेंट टू प्लस इन्फिनिटी का कॉन्सेप्ट है, समझ में आ गया होगा। Yes, self study with Krishna, के की वैल्यू रियल हो सकती है। और के की वैल्यू रियल ही भैया, कृष्णा जी, के की वैल्यू रियल ही है, के की वैल्यू रियल ही है, लेकिन एक पॉजिटिव रियल नंबर ढूंढना है आपको, डाइवर्ज टू प्लस इन्फिनिटी है, है ना, क्योंकि अगर पॉजिटिव नंबर लेंगे तभी तो हम m की वैल्यू तो पॉजिटिव इंटीजर लेंगे, तो वहां से टर्म्स बननी शुरू होंगी, तो ही तो बड़ी होगी। अगर आपने k को नेगेटिव ले लिया तो आपकी फिर टर्म्स कहां से शुरू होंगी, पॉजिटिव इंटीजर शुरू होंगी, वो अपने आप बड़ी हो जाएंगी फिर। समझ पा रहे हो ना आप? यस। अब तो ये तो खेल है डाइवर्जेंट टू प्लस इन्फिनिटी का। अगर ये प्लस इन्फिनिटी का खेल समझ में आ गया तो मैं कहता हूं डाइवर्जेंट टू ये माइनस इन्फिनिटी का भी समझ में आ जाएगा। एक बार इसको पढ़ लेते हैं क्या कह रहा है, देखो, है ना। चलिए इसको पढ़ते हैं, ये तो हो गया क्लियर। अब इधर आते हैं, a sequence a n is said to divergent to minus infinity if for each integer नहीं आएगा, इफ फॉर ईच, यहां पर इसको फॉर इसको हटा लेता हूं मैं, यहां पर क्या आएगा, यहां पर आएगा, यहां पर क्या आएगा, रियल नंबर आएगा, क्या आएगा, रियल नंबर। ये मिसप्रिंट है। If for a negative negative number k, एक ऐसा नेगेटिव नंबर के निकल कर आएगा, there exist a positive integer m depending on up depending on small k। ये स्मॉल के लिए मैंने वहां पर मैंने कैपिटल के लिया था, यहां पर स्मॉल के लिया है, है ना। Depending on depending on k such that a n less than k for all n greater equal to. Same to same कहानी है, इसको बिल्कुल ठीक इसके विपरीत है। देखो यहां पर तो पॉजिटिव नंबर आया था 10 15 25 कुछ भी हो सकता है, यहां पर नेगेटिव आया क्योंकि हम उस दिशा में जाएंगे। Sequence divergent to minus infinity है तो उस उस साइड कोई नंबर मिलेगा नेगेटिव, तो कह रहा है एक ऐसा नेगेटिव रियल नंबर के मिलेगा स्मॉल के, एक ऐसा रियल नंबर के मिलेगा स्मॉल के, देयर एग्जिस्ट, और ये तो पॉजिटिव इंटीजर मिलेगा। अच्छा ये पॉजिटिव क्यों रहेगा? क्योंकि ये टर्म्स बताता है ना, अगर m की वैल्यू टू है तो ए टू टर्म मिलेगी, m की वैल्यू थ्री है तो ए थ्री टर्म मिलेगी। अब m की वैल्यू माइनस टू ले लोगे तो a माइनस टू की टर्म थोड़ी ना होती है। अरे भैया m की वैल्यू टू लोगे तो ए टू मिला, अब m की वैल्यू माइनस टू लोगे तो a माइनस टू कोई टर्म थोड़ी ना होती है यार। टर्म्स तो a one a two three natural numbers पर डिफाइंड होती है। समझ पा रहे हो ना आप, समझ पा रहे हो, चीजों को समझ के करो। तो कोई sequence divergent to minus infinity है तो इसका मतलब एक ऐसा नेगेटिव नंबर के मिलेगा जिस there exist a positive integer m depending on k such that a n less than k for all n greater equal to m, और n अप्रोच करेगा इन्फिनिटी को तो a n अप्रोच करेगा माइनस इन्फिनिटी को। अब इसका ग्राफ बनाते हैं। देखो सीक्वेंस a n है, ये डाइवर्ज कर रहा है भैया, डाइवर्जेस टू माइनस इन्फिनिटी। अब इसकी शकल बनाते हैं, कैसा काम करता है ये। ये टॉपिक आज आपने क्लियर कर दिया sir ji, you are great sir ji. Self study Krishna ji, उम्मीद करता हूँ आपको चीजें पसंद आ रही है तो आपको लाइक शेयर जरूर करेंगे आप। भैया लाइक करते रहो यार, शेयर करते रहो, पचपन लाइक आए अभी, है ना, और अभी तक हंड्रेड से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो आ चुके हैं। तो जाने से पहले लाइक तो करके जाओ, जा क्यों रहे हो भैया, जाना नहीं है, है ना। पचास पचपन लोग जो देख रहे हैं और लाइक करते हुए चलो। देखो डाइवर्जेंट टू माइनस इन्फिनिटी को खेल समझते हैं, तो इसमें बहुत सारी टर्म्स होंगी, a one a two a three dot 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 a n a n plus one dot dot dot. अब इसका खेल उल्टा है, ये भी बिखरेगा लेकिन दिशा बदल लेगा। यहां जीरो है मान लेते हैं, तो इधर तो पॉजिटिव है, ये सारे क्या है, इधर अपना प्लस इन्फिनिटी है और इधर क्या है अपना माइनस इन्फिनिटी है। अब डाइवर्जेंट टू माइनस इन्फिनिटी क्या कहता है कि इस नेगेटिव नंबर की साइड्स पर एक ऐसा नेगेटिव नंबर मिलेगा, एक ऐसा नेगेटिव नंबर मिलेगा, जैसे मान लीजिए मैंने स्मॉल के है माइनस का फोर्टीन ले लिया, तो एक ऐसा नेगेटिव रियल नंबर मिलेगा कि उस नेगेटिव रियल नंबर से बहुत सारी ऐसी टर्म्स आएंगी जो इससे छोटी होंगी, बहुत सारी टर्म्स ऐसी आएंगी, ये इसकी शकल बनकर तैयार होगी, ये है इसकी शकल, ये लीजिए, ये है, ये है, मतलब infinite number of terms negative side चली जाएंगी। के हमारा कुछ भी हो सकता है, नेगेटिव कुछ भी हो सकता है, माइनस फोर्टीन, माइनस दस, माइनस पंद्रह, माइनस पच्चीस, माइनस हंड्रेड, कुछ भी हो सकता है। इस बात, इस शकल जो मैंने बनाई है ये क्या है, डाइवर्जेंट टू माइनस इन्फिनिटी की शकल है। इसको मैं आप डेफिनेशन से कनेक्ट कराता हूं, कैसे कनेक्ट करती है। देखिए मान लीजिए के की वैल्यू आपने ले ली भैया माइनस का फोर्टीन, ठीक है, और मैं साथ के साथ एक एग्जाम्पल भी बना लेता हूं। मान लीजिए मैंने एक सीक्वेंस ए एन है मेरा, उसकी मैं nth term को डिफाइन करता हूं, ए एन की वैल्यू लेता हूं माइनस का एन स्क्वायर। क्लियर है? तो इसका मतलब यहां से मेरे पास टर्म्स क्या क्या बनेगी, माइनस का वन, जब एन की वैल्यू वन लूंगा तो वन का स्क्वायर वन और बाहर माइनस है, minus one, minus four, minus nine, minus sixteen, dot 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 dot, इस प्रकार से टर्म्स आएंगी। क्लियर बात है? अब बताइए मैंने के की वैल्यू माइनस फोर्टीन ली है तो ए एन लेस देन जब के है, और यहां पर के मैंने कितना लिया है, के लिख लेता हूं, मैं काम करता हूं माइनस का फोर्टीन, तो आप मुझे बताइए एम की वैल्यू क्या रखी जाएगी कि जिससे ए एन छोटा रहे माइनस फोर्टीन से। अगर मैंने एन की वैल्यू, अगर मैंने एम की वैल्यू तीन ले ली, सपोज कीजिए अगर मैं एम की वैल्यू तीन ले लेता हूं तो यहां तीन रखूंगा तो मेरे पास ए थ्री कितना आया, मेरे पास ये ए वन आया, ये ए टू आया, ये ए थ्री आया। ए थ्री कितना आया, माइनस का नाइन। तो भैया माइनस नाइन तो छोटा नहीं होता माइनस फोर्टीन से, ये तो गलत बात हो जाएगी। तो इसका मतलब मुझे इस के के हिसाब से अपने एम को एडजस्ट करना पड़ेगा और मुझे अपने एम को यहां पर क्या लेना पड़ेगा, मुझे अपने एम को यहां पर, मुझे अपने एम को यहां पर फोर लेना पड़ेगा, एम को यहां पर फोर लेना पड़ेगा। जैसे ही मैं फोर लूंगा यहां पर फोर लेते ही यहां पर ए फोर कितना आएगा, माइनस का सिक्सटीन, माइनस सिक्सटीन छोटा होता है माइनस फोर्टीन से, तो माइनस सिक्सटीन भी छोटा होगा, माइनस ट्वेंटी फाइव भी छोटा होगा, माइनस थर्टी सिक्स भी, मतलब कि A four, A five, A six ऐसे करते करते बहुत सारी इनफाइनाइट टर्म्स आएंगी जो इस माइनस फोर्टीन से छोटी होगी। बोले तो यहां पर एक खेल क्लियर हो गया। अगर आपने के की वैल्यू चेंज कर दी, माइनस का हंड्रेड ले लिया, तो आपने लिखा A N less than minus hundred, तो यहां पर एम की वैल्यू आपको इलेवन ही सेट करनी पड़ेगी भैया। मतलब कुछ भी आप कोई भी के की वैल्यू आप इस नेगेटिव साइड पर के की वैल्यू कुछ भी ले लो, आप छोटी सी छोटी ले लो, छोटी सी छोटी भी ले लोगे, माइनस का एक करोड़ ले लोगे तो उससे भी बहुत ज्यादा टर्म्स ऐसी मिलेगी उससे जो उस साइड पड़ी हुई है। तो कहने का मतलब यहां पर हमें A N M is equal to eleven set करना पड़ेगा, तो N greater than equal to eleven होगा और यहाँ हमारा एन क्या होगा, greater than equal to four होगा। तो यहां से एक बात क्लियर हो रही है कि कितना भी छोटा से छोटा नेगेटिव रियल नंबर ले लो, उस नेगेटिव रियल नंबर के के लिए एक ऐसा एम निकल कर आएगा कि वहां से जो टर्म्स बननी शुरू होगी उस नेगेटिव रियल नंबर से छोटी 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 होती चली जाएगी। ये है इसका खेल सारा। तो मतलब और डेफिनेशन यहां से बनाऊं मैं तो एक पिक्चर क्लियर है कि फॉर मतलब अगर ये इसकी डेफिनेशन मैं बनाऊं, इसकी डेफिनेशन में अगर बनाऊं तो इसकी डेफिनेशन ये बनेगी, for a real number real negative number small k, there exist there exist a positive integer m such that a n less than k for all n greater than equal to m। ये डेफिनेशन है किसकी, जब सीक्वेंस डाइवर्जेंट करता है किसको भैया, माइनस इन्फिनिटी को। तो ये है, ये डेफिनेशन आपको रट्टा नहीं मारनी पड़ेगी। अब आपको ये डेफिनेशन आपको रट्टा नहीं मारनी पड़ेगी। सर थोड़ा भरा लिखिए प्लीज, थोड़ा बड़ा लिखिए। अरे भैया काफी बड़ा लिख रखा है यार, हम्म, पूरा बोर्ड तो लिख दिया है ना। चलिए कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत आप एडजस्ट कीजिए, बोल भी तो रहे हैं, वहां से आप नोट कर, कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये कहानी है डाइवर्जेंट करने के माइनस इन्फिनिटी की, कि ये शकल बनती है। ये कॉन्सेप्ट समझाया कि किस प्रकार से एम डिपेंड करता है के के ऊपर। ये डेफिनेशन मैंने यहीं से निकाली है, इस शकल से बनाई है। और ये डेफिनेशन किसकी थी, ये डेफिनेशन किसकी थी मित्रों, जब डाइवर्जेंट करता है प्लस इन्फिनिटी को, तो यहां से हमने डेफिनेशन कहां बनाई है, यहां बनाई है। जब डाइवर्जेंट करेगा प्लस इन्फिनिटी को, ये शकल होगी, इस शकल से हमने डेफिनेशन ये बनाई है। उम्मीद करता हूं डाइवर्जेंट टू प्लस इन्फिनिटी और माइनस इन्फिनिटी जब करती है तो किस प्रकार शकल बनती है, क्या कहानी होती है। लगभग एक घंटा दस मिनट होगी भैया, पता ही नहीं चला पढ़ाते पढ़ाते कब समय हो गया। और अब अंतिम कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ते हैं। अभी मैंने क्या क्लियर कर दिया कि divergent sequence जब होता है प्लस इन्फिनिटी को तो क्या शकल बनती है और किस प्रकार से कॉन्सेप्ट काम करता है, ये मैंने यहां पर क्लियर कर दिया आपको। मतलब प्लस इन्फिनिटी का भी कर दिया और माइनस इन्फिनिटी का। अब आगे बढ़ते हैं, जाना नहीं है, आगे बढ़ते हैं। अभी और आगे मजेदार खेल चलता है, छोटा सा कॉन्सेप्ट और बच रहा है, oscillatory sequence. सीक्वेंस जनरली तीन प्रकार के होते हैं कि एक सीक्वेंस कन्वर्जेंट कब होता है वो मैंने समझाया, डाइवर्जेंट दो प्रकार से होता है, या तो प्लस इन्फिनिटी को या माइनस इन्फिनिटी को, दोनों एक साथ कभी नहीं होते। अब बच रहा है oscillatory sequence, ये भी दो प्रकार से होता है। फिर लास्ट में इनकी जन्म कुंडली बनाएंगे, जाने से पहले इस पूरी पिक्चर को समराइज करेंगे, तो बने रहिए मेरे साथ, ठीक है। और आज जो इस क्लास से आप कुछ जो कुछ सीखेंगे, मैं देख रहा हूं कुछ लोग स्टार्टिंग से मेरे साथ बने हुए हैं, जो आरंभ से मेरे साथ जुड़े हुए हैं, क्लास को छोड़ के नहीं गए हैं। बड़े भैया मतलब ऑनेस्ट ईमानदार लोग भी हैं यहाँ पर, तो अच्छी बात है। तो बने रहिए मेरे साथ। अभी इस कहानी को थोड़ा सा और चलने दीजिए बॉस, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं आपने कन्वर्जेंट, डाइवर्जेंट और oscillatory sequence को इस प्रकार से, इस अंदाज में कहानी के माध्यम से पहले शायद कहीं नहीं पढ़ा होगा, नहीं समझा होगा।
आज आप कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट oscillatory sequence को सीख कर जाएंगे, लाइफ टाइम वो पिक्चर आपके दिमाग में बन जाएगी। अच्छा डाइवर्जेंट तो पॉइंट की तरफ आना है, डाइ कन्वर्जेंट कह रहा है तो किसी पॉइंट की तरफ चलते जाना है, नेबरहुड की तरफ जाना है। डाइवर्जेंट कह रहा है तो उधर प्लस की तरफ जाएंगे या माइनस इन्फिनिटी की तरफ जाएंगे। और oscillatory कह रहा है तो वो खेल क्या है अब जान लेते हैं। देखिए बड़ा मजेदार खेल है oscillatory sequence. तो पहले एक oscillatory का मतलब पता लगाते हैं भैया oscillatory क्या होता है, इसको भी कहानी के माध्यम से पढ़ेंगे। देखिए oscillatory का मतलब होता है ऑक्सीलेट करना, ऐसे ऐसे ऑक्सीलेट करना, ऑक्सीलेट करना। सर नेट, सर मैं तो लेट हो गया। अरे अमरजीत जी आप तो लेट हो गए, कोई दिक्कत नहीं है, अभी आप आ गए हैं तो अच्छी बात है। ये कमेंट मुझे है ना डिस्टर्ब बहुत करती है, इसलिए मैं ज़्यादा ध्यान अपना कैमरे की तरफ ही रखता हूँ। कमेंट की तरफ देखने लग गए ना तो भैया पढ़ाना मुश्किल हो जाता है फिर, क्योंकि ध्यान बढ़ जाता है फिर। चलिए आप जो आ रहे हैं उन सभी को राम राम नमस्कार, लाइक करते रहना और शेयर भी करते रहना। चलिए अब मैं ऑक्सीलेट का मतलब समझाता हूँ। ऑक्सीलेट का मतलब होता है भैया, ऑक्सीलेट का मतलब होता है एक पेंडुलम देखा है आपने, घड़ी का पेंडुलम, वो एक एक निश्चित दूरी की तरफ ऑक्सीलेट करता है, इधर से उधर, इधर से उधर। ऐसा थोड़ी है थोड़ा देर में ऐसे क्रॉस कर जाएगा, नहीं, एक निश्चित दूरी के बीच में ऑक्सीलेट करता है, यही oscillatory sequence है। अब दो प्रकार से oscillatory होगा। अगर फाइनाइट कह रहे हैं तो इसका मतलब दो पॉइंट के बीच में करेगा, फिक्स पॉइंट के बीच में, दो फिक्स रियल नंबर के बीच में। और ऑक्सीलेट इनफाइनाइटली कह रहे हैं तो कोई सीमा नहीं है, ऐसे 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 चलता जाएगा, फिर ऐसे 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 जाएगा, फिर वापस आएगा, ऐसे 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 जाएगा, वापस आएगा, फिर वापस उधर जाएगा। कहानी के द्वारा समझते हैं। तो पहले तो बेसिक मतलब समझते हैं भाई oscillatory sequence का मतलब क्या है। oscillatory sequence का मतलब है कि या तो सीक्वेंस कन्वर्जेंट नहीं है, मतलब ना तो कन्वर्जेंट है और ना डाइवर्जेंट है। भाई अब तक दो पढ़े हैं सीक्वेंस, कन्वर्जेंट किसी बिंदु की तरफ आना, डाइवर्जेंट किसी प्लस दिशा की तरफ बढ़ते जाना या किसी माइनस दिशा की तरफ बढ़ते जाना। और ऑक्सीलेट कह रहा है ना तो मैं किसी पॉइंट की तरफ आऊंगा, ना मैं उधर भटकूंगा, ना उधर भटकूंगा, मैं तो भैया ऐसे ऐसे चक्कर लगाऊंगा, इधर से उधर, इधर से उधर। अब खेल समझते हैं। तो मतलब जो ना तो कन्वर्जेंट है ना डाइवर्जेंट, सिंपल सा मतलब वो oscillatory है। तो a sequence A N is said to oscillatory if it is neither convergent nor divergent. तो पहला डेफिनेशन तो यही है इसका। अब दूसरा देखिए, एग्जांपल भी दूंगा। A sequence A N is said to be oscillatory finitely, oscillate करता है फाइनाइटली किस प्रकार से, अगर वो बाउंडेड है और oscillatory है, मतलब बाउंड भी हो गया और ऑक्सीलेट भी कर रहा है। और एक sequence A N said to be oscillatory infinitely unbounded and oscillatory. तो एक बात क्लियर कर लीजिए कि जो oscillatory oscillatory sequence होता है होता है ना मित्रों, वो भैया दो प्रकार से होता है। पहला तो बाउंडेड ना, सॉरी पहला तो फाइनाइटली, यहां लिखता हूं फाइनाइटली, और दूसरा भैया इनफाइनाइटली। तो एक बात तो क्लियर है कि oscillatory sequence, oscillatory sequence दो प्रकार के होते हैं, एक फाइनाइटली और एक इनफाइनाइटली। अच्छा जी हाँ, फाइनाइटली कब होगा? जब बाउंडेड होगा, और इनफाइनाइटली कब होगा? जब अनबाउंडेड होगा। ये है सारा का सारा खेल इसका, ये है सारा का सारा इसका खेल। मतलब oscillatory sequence जो होता है वो फाइनाइटली होता है और इनफाइनाइटली होता है। बाउंडेड है तो फाइनाइटली और अनबाउंडेड है तो इनफाइनाइटली। अब समझते हैं खेल क्या है, एग्जांपल समझाता हूं इस चीज को। डेफिनेशन तो क्लियर हो गई भाई, फाइनाइटली तब कहेंगे जब वो बाउंडेड है और ऑसिलेटरी है, और ऑसिलेटरी इनफाइनाइटली तब कहेंगे जब वो अनबाउंडेड है और ऑसिलेटरी है। अब देखिए एग्जांपल से मैं क्लियर कराऊंगा। ऑसिलेटरी फाइनाइटली, ऑसिलेटरी फाइनाइटली, है ना। कॉन्सेप्ट डेफिनेशन तो ऑलमोस्ट हो चुकी है, बस एग्जांपल से इसको मैं रिलेट करा देता हूं। और मैंने एक एग्जांपल लिया, मैंने एक सीक्वेंस लिया ए एन, और मैंने यहां पर ए एन टर्म्स को डिफाइंड किया माइनस वन की पावर एन। क्लियर है? तो एक पिक्चर क्लियर है, जब एन की वैल्यू वन आएगा तो माइनस वन, एन की वैल्यू टू आएगा तो one, minus one, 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 फिर माइनस वन, फिर माइनस वन, फिर वन। तो ऐसे ऐसे सीक्वेंस चलेगा। एक बात नोटिस करी आपने, ये रियल नंबर लाइन है, यहां माइनस वन है, यहां वन है। जब एन की वैल्यू वन है तो ए वन इधर आया, एन की वैल्यू टू है तो ए टू इधर आया, एन की वैल्यू थ्री है तो ए थ्री इधर आया, एन की वैल्यू फोर है तो ए फोर इधर आया, तो ए फाइव इधर, ए साइव, ए सिक्स इधर। मतलब जब इवन नंबर है तो हमारे पास टर्म्स इधर आ रही है और ओड नंबर है टर्म्स इधर आ रही है। मतलब सीक्वेंस, ये जो सीक्वेंस है ना ए एन, वो या तो इधर आ रहा है या फिर इधर आ रहा है, या तो इधर आ रहा है या फिर इधर आ रहा है, या फिर इधर आ रहा है या फिर इधर आ रहा है। और बाउंडेड भी है। बाउंडेड मतलब वन से आगे इधर नहीं जा रहा, वन पर बाउंड हो गया, वन पर अपर बाउंड, वन पर क्या हो गया, अपर बाउंड, अपर वैल्यू जो है अपर बाउंड, मतलब बाउंडेड अबो है। और माइनस वन पर लोअर बाउंड, इससे नीचे नहीं जा रहा, तो ये इसका लोअर बाउंड हो गया, मतलब बाउंडेड बिलो हो गया। तो जो सीक्वेंस बाउंडेड अबो भी हो और बाउंडेड बिलो भी हो उसको कहते हैं बाउंडेड सीक्वेंस। उसको क्या कहते हैं? बाउंडेड सीक्वेंस कहते हैं भैया। तो इसका मतलब सीक्वेंस ए एन है वो वन और माइनस वन के बीच में बाउंडेड हो गया। सीक्वेंस ए एन जो है हमारा, सीक्वेंस ए एन जो है हमारा, सीक्वेंस ए एन है वो वन और माइनस वन के बीच में बाउंडेड हो गया, इस प्रकार से।
तो ये हमारा सीक्वेंस क्या हो गया भैया, बाउंडेड सीक्वेंस हो गया। मतलब सीक्वेंस माइनस वन और वन के बीच में बाउंड हो गया और ऑक्सीलेट भी कर रहा है। तो ऐसा सीक्वेंस जो बाउंडेड भी हो और ऑक्सीलेट भी करे वो कहलाता है ऑक्सीलेट फाइनाइटली सीक्वेंस। क्लियर सी बात है, क्लियर है, बाउंडेड है और ऑक्सीलेट भी कर रहा है। उम्मीद करता हूं क्लियर हो रहा होगा, है ना? यस। अब देखिए, अब ऑक्सीलेट इनफाइनाइटली की बात करते हैं। ऑक्सीलेटरी इनफाइनाइटली, इसको भी एग्जांपल से समझते हैं। सीक्वेंस ए एन है मेरे पास और मैंने ए एन को मैंने डिफाइंड किया माइनस वन की पावर एन इंटू में एन, माइनस वन की पावर इंटू, डेफिनेशन तो क्लियर है, मतलब अनबाउंडेड होगा और ऑक्सीलेट करेगा। तो एक पिक्चर क्लियर है, ए वन की वैल्यू क्या आएगी, एन की वैल्यू वन लेंगे तो माइनस वन आएगा, एन की वैल्यू टू लेंगे तो क्या आएगा, टू आएगा, एन की वैल्यू थ्री लेंगे तो माइनस का थ्री आएगा, फिर फोर आएगा, फिर माइनस फाइव आएगा, फिर सिक्स आएगा। तो ऐसे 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 हमारे पास इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स आने वाली है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स आने वाली है। अमरजीत जी कह रहे हैं सर किसी दिन जनरेटर वाला टॉपिक भी कवर करा दीजिए। करवाएंगे अमरजीत जी, समय मिलने दीजिए। अब देखिए ये ऑक्सीलेटरी इनफाइनाइट कैसे है और अनबाउंडेड कैसे है, पहले इस खेल को समझते हैं, कहानी को समझते हैं भैया। जब n की वैल्यू आपने वन ली, पहले नेचुरल नंबर पर a1 आया माइनस वन, और n की वैल्यू जब आप टू लेते हैं तो नेचुरल नंबर टू पर a2 कितना आता है हमारा, टू आता है, टू इधर है। थ्री लेने पर माइनस थ्री, फिर फोर, माइनस फाइव, माइनस, फिर प्लस का सिक्स, माइनस सिक्स, सॉरी माइनस का सेवन, एट, ये प्लस इन्फिनिटी और ये माइनस इन्फिनिटी। तो एक बात देखिए, ये जब इवन टर्म्स ले रहे हैं, इवन वैल्यूज पर जो टर्म्स आ रही है टू फोर सिक्स एट टेन इलेवन, बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, कहां रुकेगी नहीं पता भैया, मतलब इसका अपर बाउंड नहीं पता। बोले तो बाउंडेड अबो नहीं है, बोले तो अनबाउंडेड अबो है। तो ये क्या है, अनबाउंडेड अबो। जो बाउंडेड अबो ना हो उसको कहते हैं अनबाउंडेड अबो। ये minus one, minus three, minus five, minus seven, ऐसे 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 बहुत सारी नेगेटिव टर्म्स की तरफ जाएगी। कहां जाएगी, कहां रुकेगी नहीं पता। क्या इसकी नेगेटिव सबसे लास्ट टर्म क्या है नहीं पता। तो बोले तो बाउंडेड बिलो नहीं है ये, तो बोले तो क्या है, अनबाउंडेड बिलो है, अनबाउंडेड बिलो। तो ऐसा सीक्वेंस जो बाउंडेड ना हो, जो बाउंडेड तो वो होता है जो बाउंडेड अबो और बिलो दोनों होता है। अगर बाउंडेड बिलो भी नहीं है और बाउंडेड अबो भी नहीं है तो मतलब अनबाउंडेड है ये। बाउंडेड होने के लिए बाउंडेड अबो और बिलो दोनों होना चाहिए, तो ये तो दोनों ही नहीं है। तो ये कैसा सीक्वेंस है भैया? अरे भैया ये सीक्वेंस हमारा है अनबाउंडेड।
और जब सीक्वेंस अनबाउंडेड होता है और ऑसिलेट भी करता है, कैसे कर रहा है? पहले टर्म्स इधर आ रही है, फिर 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 इधर, फिर इधर, फिर इधर, फिर इधर, मतलब पहले इधर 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 गया, फिर इधर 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 गया, इधर भी गया, इधर भी गया, ऐसे ऐसे भी ऑक्सीलेट भी कर रहा है और रोकने वाला भी कोई नहीं है इसको, बाउंडेड भी नहीं है। तो ऐसा सीक्वेंस जो ऑक्सीलेट भी करे और अनबाउंडेड हो उसको कहते हैं ऑक्सीलेटरी इनफाइनाइटली, और जो सीक्वेंस बाउंडेड हो और ऑक्सीलेट भी करे उसको कहते हैं ऑक्सीलेटरी फाइनाइटली। तो उम्मीद करता हूं आज की क्लास में ये जो कॉन्सेप्ट आपने सीखा है oscillatory finitely infinitely convergent divergent, ये खेल समझ में आया। जाने से पहले एक खेल और खेलते हैं, जाने से पहले एक जन्म कुंडली और तैयार करते हैं। जाने से पहले, अरे मैंने यहाँ कोर्स के बारे में तो बताया नहीं, लगातार पढ़ाया जाना है, पढ़ाया जा रहा है, किसी ने पूछा भी नहीं आज तो। आज तो सबका ध्यान कहानी सुनने में लगा रह गया, किसी ने कोर्स के बारे में पूछा नहीं। चलिए अब इसकी जिक्र लास्ट में करेंगे, अब तो खेल चला गया सारा। अभी मैं कुंडली तैयार कर लेता हूँ एक बार, है ना, कुंडली तैयार कर लेते हैं एक बार। कोई पेज खाली है? कोई पेज खाली है क्या? चलो यहीं पेज खाली कर लेते हैं। अरे नहीं है तो बना लेते हैं ना, ये लो पेज खाली कर लिया। जाने से पहले कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट, अभी जाना नहीं है भैया छोड़ के, मुझे लग रहा है किसी को भूख लग रही है, कोई खाना खाने जा रहा है, लंच का टाइम, मतलब लंच डिनर का टाइम हो गया, अभी जाना नहीं है भैया, अभी जाना नहीं है। और जो लोग लाइव देख रहे हैं वो लाइक करते रहिए भैया। अभी जन्म कुंडली तैयार करने वाले हैं, जाने से पहले छोटा सा खेल को खत्म करना है, कन्वर्जेंट, डाइवर्जेंट और ऑसिलेटरी, है ना। जिसको भूख लग रही है वो डिनर करने चला गया, और कुछ लोग डिनर करके आ गए हैं, तो जो लोग लेट आए हैं वो इस वीडियो को स्ट्रीम होने के बाद पूरा फिर से देख लेना, इस पिक्चर को, इस कहानी को पूरा सुन लेना, लाइफ में दोबारा कभी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। अब जन्म कुंडली तैयार कर रहे हैं भैया, जन्म कुंडली मतलब इनका जन्म जिस रियल नंबर लाइन से होता है वो समझ लेते हैं। सेल्फ स्टडी एग्जाम से सारा कवर हो जाएगा भैया। यूट्यूब पर तो फ्री वीडियोज कुछ ही डालते हैं हम लोग, बाकी तो फिर पेड कोर्स में डालते हैं। जिन्होंने पेड कोर्स लिया है वो उन, वो कहेंगे सर सारा तो आपने यूट्यूब पे फ्री पढ़ा दिया, फिर हमने तो पेड कोर्स ले रखा है, तो मज़ा बिगड़ जाएगा ना। तो यूट्यूब पर तो टाइम निकाल कर ही आते हैं। चलिए हम अब काम की बात करते हैं। देखिए एक ऐसी एक ऐसी पिक्चर बनाते हैं जिससे सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। देखिएगा, अगर भैया रियल नंबर लाइन पर कोई भी सीक्वेंस किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट के अबाउट, किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट के अबाउट केंद्रित हो रहा है, उसके नेबरहुड की तरफ आ रहा है, उसके नेबरहुड की तरफ आ रहा है, तो ये खेल बनेगा कन्वर्जेंट का। सारी पिक्चर फिर से क्लियर करा रहा हूं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। सारी पिक्चर फिर से क्लियर करा रहा हूं। अब देखो, डाइवर्जेंट की कहानी क्या है? अगर कोई सीक्वेंस आपका, कोई सीक्वेंस आपका किसी एक पॉजिटिव रियल नंबर के के अलोंग सारी बड़ी टर्म्स देनी शुरू कर दे, सारी बड़ी टर्म्स देनी शुरू कर दे, तो वो सीक्वेंस आपका होता है डाइवर्जेंट टू प्लस इन्फिनिटी। इस मंत्र को लेकर जाना, जाने से पहले ये मंत्र जो आपको मैं दे रहा हूं, इस मंत्र को अपने पास रख लेना, इस एक फोटो को बना लेना, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर रहेंगे। अच्छा जी, अब हम कहते हैं डाइवर्जेंट टू माइनस इन्फिनिटी की कहानी। तो जो सीक्वेंस होता है वो एक ऐसा नेगेटिव नंबर के मिलेगा हमें, स्मॉल के, स्मॉल के नेगेटिव नंबर है, कि उससे सारे की सारी टर्म्स उससे छोटी होती चले जाएंगी, उससे छोटी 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 छोटी। ये किसकी शक्ल है भैया? Divergent to minus infinity, divergent to minus infinity की शक्ल है। जी हाँ, किसकी शक्ल है ये? ये डाइवर्जेंट टू माइनस इन्फिनिटी की शक्ल है। अच्छा सर जी, अब खेल सामने आ रहा है। अब हम बनाते हैं ऑक्सिलेटरी फाइनाइटली की। जो सीक्वेंस ए एन होता है वो किसी एक पर्टिकुलर नंबर के अबाउट, ये स्मॉल के ले लेते हैं, ये कैपिटल के लेते हैं, उसके अलोंग बाउंड होता है और सारी टर्म्स को वहीं ले लेकर आता है। ये स्मॉल के, ये कैपिटल के, उधर ले लेकर आता है। ये किसकी पिक्चर है? ये पिक्चर है ऑक्सिलेटरी फाइनाइटली की, ऑक्सिलेटरी फाइनाइटली की, ऑक्सिलेटरी फाइनाइटली, है ना। जी हाँ, ये किसकी पिक्चर है भैया? Oscillatory finitely. अब बात करते हैं, अगर कोई सीक्वेंस ए एन आपका भैया बाउंडेड ही नहीं हो रहा, कभी उधर भाग रहा है कभी उधर भाग रहा है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स की तरफ, इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स की तरफ। इसमें खास बात होती है ये बाउंडेड होता है, और इसमें खास बात ये होती है ये अनबाउंडेड होता है। और ये क्या होता है आपका? Oscillatory, oscillatory infinitely, oscillatory infinitely, ठीक है ना। यस सर जी, सारी जन्म कुंडली तैयार हो गई और पिक्चर भी क्लियर हो गई। जी हाँ, ये है पूरी की पूरी पिक्चर। आज जो कुछ पढ़ाया है मैंने, लगभग एक घंटा अट्ठाईस मिनट हो गई है, पिछले डेढ़ घंटे में जो कुछ पढ़ा है उसको समराइज कर दिया है मैंने।
अगर कोई सीक्वेंस की इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स किसी पॉइंट के नेबरहुड में आती है तो कन्वर्जेंट। अगर सीक्वेंस की इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स किसी पॉजिटिव रियल नंबर टर्म से बड़ी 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 होती जाती है तो डाइवर्जेंट टू प्लस इन्फिनिटी। अगर सीक्वेंस की इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स किसी नेगेटिव रियल नंबर से छोटी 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 होती जाती है तो डाइवर्जेंट टू माइनस इन्फिनिटी। अगर किसी सीक्वेंस की इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स दो पॉजिटिव, दो पॉजिटिव, यहां पर नेगेटिव हो सकता है, के और के की वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकती है भैया, ये पॉजिटिव भी हो सकता है नेगेटिव भी, मतलब कुछ भी हो सकता है, पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकते हैं वैल्यू, घबराना नहीं है। दो वैल, दो वैल्यूज के बीच में बाउंड हो जाए, बाउंडेड हो जाए, ऑक्सीलेट करे तो ऑक्सीलेट फाइनाइटली, और भैया अनबाउंडेड रहे, कहाँ खत्म कहाँ शुरू कुछ नहीं पता, और ऑक्सीलेट करता रहे उधर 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 उधर, मतलब एक बार प्लस की बड़ी सारी वैल्यू, एक बार नेगेटिव की बड़ी सारी वैल्यू, एक प्लस की बड़ी सारी वैल्यू, नेगेटिव की बड़ी सारी वैल्यू, तो ये ऑक्सीलेट इनफाइनाइटली होगा। ये सारा पिक्चर है आज का, पूरा खेल आपके सामने रख दिया है। स्क्रीनशॉट लेने दीजिए, अमरजीत जी कह रहे हैं स्क्रीनशॉट, यस आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं साइड में हो जाता हूं, ये ले लीजिए, साथ में मेरी फीचर भी फोटो भी खींच लीजिए, याद रहेगा कि कौन पढ़ा रहा है। ले लीजिए स्क्रीनशॉट, है ना, बढ़िया आ रहा है, लाइक कर दीजिए जो भी नए आए हैं। यस, तो जो लोग लेट अभी देर से इस लाइव सेशन में आए हैं वो इस वीडियो को पूरा फिर से देख सकते हैं। अभी मैंने ना इसमें सेटिंग कर रखी है यूट्यूब चैनल पर, आप देख रहे होंगे कि इसमें लाइव क्लास के दौरान पीछे नहीं जा सकते। लाइव क्लास के दौरान जो नए स्टूडेंट आ रहे हैं वो पीछे जाकर नहीं देख सकते। यही तो मैंने सेटिंग लगा रखी भैया, पूरा दिमाग का खेल है, पीछे जाकर नहीं देख सकते। जब मैं ये पूरा वीडियो खत्म कर दूंगा, लाइव स्ट्रीम पूरी हो जाएगी, उसके बाद ही आप जाकर पीछे देख सकते हो, ठीक है ना। तो अब उम्मीद करता हूं सारा खेल समझ में आया है। और जाने से पहले मजा आ गया भाई, वाह अच्छी बात है, आप सबको पसंद आया। तो जाने से पहले एक छोटी सी बात, रिक्वेस्ट, जो लोग पूछ भी रहे थे कुछ लोग पेड कोर्स के बारे में, है ना। देखिए मैंने सारा काम अब तक अब तक सारा आप ध्यान आपके पढ़ाने पे लगाया है, अब तक अपना कोर्स का एडवर्टाइजमेंट नहीं किया कि भाई आया और आते ही कोर्स का एडवर्टाइजमेंट करना शुरू कर दिया और पढ़ाया लिखाया कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं है भैया। जिस मकसद से आए हैं वो मकसद पूरा करके जा रहे हैं। काम हो चुका है पढ़ाने का। जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। Nitin Sharma Maths हमारे ऐप का नाम है, जो यूट्यूब चैनल का नाम है वही ऐप का नाम है, जी हाँ। और ऐप डाउनलोड करने के बाद अगर कोर्स के माध्यम से, पेड कोर्स, पेड कोर्स के माध्यम से सारे के सारे कॉन्सेप्ट इसी प्रकार कहानी के माध्यम से सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, कॉन्सेप्ट की गहराई को जानना चाहते हैं, तो भैया पेड कोर्स के माध्यम से जुड़िए। सारी चीजें फ्री नहीं कर सकते, आप समझिए इस बात को, क्योंकि जिन्होंने पैसे दे रखे हैं, फीस दे रखी है, वो लोगों को बुरा लग जाएगा यार, कहेगा हमने तो पैसे दिए हैं और आप लोग सब कुछ फ्री पढ़ा रहे हो। तो समय निकलने पर आवश्यकता अनुसार मैं चीजें लेकर आता रहता हूं। लीनियर अलजेब्रा में मैंने रैंक ऑफ मैट्रिक्स निकालना आपको सिखाया था, और अब रियल एनालिसिस के अंदर मैंने कन्वर्जेंट, डाइवर्जेंट और Oscillatory sequence के बारे में सिखाया है आपको। तो भैया फोर मंथ कोर्स, देखिए बहुत से लोग पूछते हैं, वीडियो देख रहे हैं, फीस बता रहा हूं, दोनों कोर्स के बारे में बता रहा हूं, फिर भी लोग पूछ लेते हैं। मैं फिर बता देता हूं कि भैया चार महीने का कोर्स लो या छह महीने का कोर्स लो, दोनों में सेम मटेरियल होता है। बस चार महीने वाले में चार हजार फीस लगती है, छह महीने वाले में एक हजार फालतू लगते हैं, दो महीने फालतू यूज करने के मिलते हैं। सेम मटेरियल होता है दोनों के अंदर, ठीक है ना जी हाँ। और यहाँ पीजीटी वाला कोर्स भी है, और जिनको टीजीटी पीजीटी दोनों एग्जाम देने हैं वो भैया छह महीने वाला कोर्स ले, कोर्स बड़ा है, चार महीने में पूरा नहीं होगा। इसी प्रकार DSSSB TGT की वैकेंसी जाने वाली है, तैयारी नहीं की है तो तैयारी के लग जाइए, बता रहा हूँ। जब एग्जाम का समय आएगा, पिछली बार ऐसा ही हुआ था, एडवर्टाइजमेंट आने के बाद डेढ़ महीने में एग्जाम हो गया तो तैयारी करने का समय नहीं मिलता, लोग रिवीजन तक नहीं कर पाए थे। तो सोना नहीं है, जाग जाओ अब और तैयारी के लग जाओ। अगर पेड कोर्स से जुड़ना चाहते हो तो अभी जुड़ जाओ, बाद में सिर्फ रिवीजन करना, फिर आप फोन करोगे सर चालीस दिन का प्लान बताइए, सर पैंतीस दिन का प्लान बताइए, मुझे तो लेट पता चला, मुझे तो पता नहीं था आपके बारे में। तो भैया पढ़ाई करनी है तो अभी से जुड़ जाओ, ठीक है। टीजीटी वाला कोर्स भी है, पीजीटी फीस हमने वही रखी है। अरे भैया महीने का हजार रुपये फीस कुछ ज़्यादा नहीं होती है। कुछ लोग कहते हैं सर फीस कम कर दीजिए, फीस कम कर दीजिए। मैंने नोट्स बना रखे हैं अमरजीत जी, अच्छी बात है आपने नोट्स बना रखे तो। टीजीटी पीजीटी का कोर्स छह महीने वाला है, फाइव ट्रिपल नाइन का, ठीक है ना। इसके अलावा और बहुत सारे कोर्सेज हमारे। टीजीटी वाला कोर्स अभी मत लेना क्योंकि अभी कंफर्म नहीं हुआ है टीजीटी में मैथ्स आएगा, अभी मत लेना। तो पीजीटी वाला आप ले सकते हो। केवीएस पीजीटी का कोर्स और एचटेट पीजीटी का course same to same syllabus है दोनों का। केवीएस टीजीटी पीजीटी छह महीने वाला कोर्स आप ले सकते हैं, है ना। टीजीटी पर ध्यान मत देना, पीजीटी पर ध्यान रखना। एचटेट पीजीटी वाला कोर्स भैया कुछ लोग पूछते हैं एचटेट की कोर्स कब लेना है। एचटेट कोर्स लेने का सबसे बढ़िया समय यही है क्योंकि जब एग्जाम एडवर्टाइजमेंट आएगा पैंतीस चालीस दिन मिलेंगे, उस वक्त तैयारी नहीं होगी। और एनवीएस पीजीटी वाला कोर्स भी, एनवीएस की वैकेंसी भी इस साल जरूर आएगी, केवीएस एनवीएस आने वाली है, ठीक है ना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, और यहाँ तक जुड़ने के लिए, मेरे साथ यहाँ तक बने रहने के लिए, है ना। कुछ लोग ऐसा है जो खाना पीना छोड़कर बैठे हैं, तो भैया सीधी सी बात है, आज कहानी के माध्यम से कुछ लोग लेट आए हैं, वो पूछ रहे होंगे कि हमने देखा था दूध वाले की कहानी, ये दूध वाला कहाँ गया? अरे भैया दूध वाला कहाँ है? ये है दूध वाली कहानी, ये दूध कन्वर्स टू पतीला, ये मैंने पढ़ाया है। जो लोग लेट आए हैं वो इस वीडियो को फिर से देखेंगे शुरुआत से, तब पता चलेगा कि कहानी क्या है दूध वाले की। थंबनेल तो आपने देख लिया, दूध वाले की कहानी है, दूध वाला क्या है अब पता चलेगा आपको दूध वाला क्या है। जो लोग लेट आए थे, क्लास का टाइम, अमरजीत जी लाइव क्लास का कोई टाइम नहीं होता। बेसिकली हम लोग शाम को आते हैं क्योंकि मोस्टली टीचर्स लोग होते हैं शाम को फ्री रहते हैं। कुछ हाउस वाइफ हैं जो बच्चों को पढ़ संभालती है, घर को संभालती है, उनको रात को ही समय मिलता है पढ़ने का। अब बहुत सी ऐसी मैडम्स होंगी, टीचर्स होंगे जो अभी घर का खाना बनाकर आई हैं, किचन की सफाई कर कर आई हैं और आप वीडियो इसको देख रहे हैं। मैं समझ सकता हूँ भाई, लेडीज़ का बहुत बड़ी जिम्मेदारी का काम होता है, वो घर भी संभालती है, बच्चों को भी संभालती है, कुछ वाइफ्स तो कुछ कुछ हाउस वाइफ्स तो ऐसी हैं जो स्कूल में पढ़ाती भी है और समय निकाल कर एक घंटे का, दो घंटे का समय निकाल कर पढ़ाई भी करती है खुद की। और हम लोग, नौजवान लोग घर से बाहर रूम रेंट पर लेकर पढ़ते हैं, घर से बाहर पैसे लेकर जाते हैं, ये कहकर कि पढ़ाई करने जा रहे हैं। लेकिन सच बता रहा हूँ, पढ़ने वाले ईमानदार लोग बहुत कम होते हैं और जो ईमानदारी से डेडिकेशन से पढ़ाई करते हैं वो ही क्वालिफाई करते हैं। और जो दोस्तों के साथ ग्रुप में रहते हैं, सुबह उसके साथ घूमा, शाम को उसके साथ घूमा, एक घंटा पढ़ा, फिर काम मौज मस्ती कर ली, ऐसे एग्जाम क्वालिफाई नहीं होगा। डेडिकेशन से पढ़ाई कीजिए, बता रहा हूँ मैं आपको, जिम्मेदारी समझिए अपनी, तब जाकर एग्जाम क्वालिफाई होगा, ठीक है ना। तो ये कहानी के माध्यम से मैंने आपको पढ़ाया है, कहानी कन्वर्जेंट की कहानी, ठीक है ना। सारे कॉन्सेप्ट मैंने आपको यहाँ पर क्लियर करवा दिए हैं। दूध वाले की कहानी आपको याद रहेगी, दूध वाला याद रहेगा, और डाइवर्जेंट के बारे में सिखाया, oscillatory के बारे में सिखाया, जन्म कुंडली बना दी पूरी लास्ट में जाने से पहले, है ना। और ऐप को डाउनलोड करके कोर्स लेना चाहे तो ले सकते हैं। और थैंक्स फॉर वॉचिंग। चैनल पर नए हो तो भैया सब्सक्राइब जरूर कर लिया करो। जो लोग चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लिया करो भैया, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो, बेल आइकन का बटन दबा लो, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लो, जब भी नया वीडियो आएगा नोटिफिकेशन मिलेगा। जिन्होंने ये घंटी वाला बटन नहीं दबा रखा है और ऑल घंटी वाले बटन पे दबाते एक ऑल मिलेगा, उस ऑल को दबा दिया करो, सारे नोटिफिकेशन मिलेंगे। कम्युनिटी पोस्ट में भी पोस्ट डालता रहता हूँ मैं, आपको मोटिवेट करता रहता हूँ। तो ये सब चीज़ें शेयर भी कर देना, लाइक भी कर देना, और ऐप को जरूर डाउनलोड कर लेना अगर पेड कोर्स के माध्यम से जुड़ना चाहते हो तो, है ना। फिलहाल के लिए इतना ही। आपके साथ जो लाइव क्लास रही बहुत अच्छी रही, बहुत इंटरेस्टिंग रही, बहुत से अच्छे इंटरेस्टेड कैंडिडेट हमारे साथ जुड़े हैं जिन्होंने धैर्य बनाकर खाना पीना छोड़कर लगातार डेढ़ घंटे से हमारी इस क्लास को देखा है, उन सबका धन्यवाद। चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक जाने से पहले लाइक जरूर करके जाना। जिस भी कैंडिडेट ने इस क्लास को देखा है बिना लाइक करे चला गया तो भैया पाप लग जाएगा, बता रहा हूँ। बहुत ईमानदारी से डेडिकेशन से क्लास बनाई है, लाइक जरूर करके जाना, शेयर कर देना दोस्तों को। फिलहाल के लिए इतना ही, जल्दी आपसे मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए नमस्ते, राम राम, जय हिंद।